हे दोस्तों, मैं Chirag एक वीडियो के साथ। तो आज हम देख रहे हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एनालिसिस का पार्ट, जिसके अंदर अपना जो पार्ट आएगा वो फॉर्मेट ऑफ Balance Sheet का पार्ट आएगा और format of statement of P&L का पार्ट आएगा। अब देखिए डिटेल पार्ट होगा क्योंकि इसके अंदर थ्योरेटिकल पार्ट भी कवर हो जाएगा, या हम बोल सकते हैं कि एसेट्स क्या है, लायबिलिटी क्या है, उनकी बहुत सारी थ्योरीज के पार्ट है ना, वो सारे कवर हो जाएंगे। तो इसलिए दो वीडियो में कवर होगा। उसके बाद इसके कुछ एमसीक्यूज़ हैं, तो अगली वीडियो में ही मैं आपको साथ में कवर करा दूंगा, आपको कवर करने के लिए नहीं दे रहा, ठीक है। तो ये पार्ट कवर होने के बाद हमारा आएगा ratio analysis, fund flow analysis और कैश फ्लो एनालिसिस। अब आप बोलोगे सर वो थर्ड टॉपिक जो कि कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का है वो कवर नहीं हुआ, तो वो तो इसके बाद ही कवर करेंगे, यानी ये सारा पार्ट एक साथ हो जाए, क्योंकि देखिए इससे आपका करंट असेट्स, करंट लाइबिलिटी या जो भी non current liability, non current assets है, ये सारा पार्ट कवर हो जाएगा, जिससे मुझे रेशो कराने में आसानी होगी। नहीं तो फिर मुझे क्या होगा, वापस से आपको प्रीवियस पार्ट बताना पड़ेगा कि एसेट्स ये होती है, तो इससे अपना फ़ायदा हो जाएगा, जिससे रेशो में मैं क्या करूँगा, आपको डिटेल में ज़्यादा पार्ट नहीं बताऊँगा क्योंकि आप पहले ही ये फॉर्मेट में देख चुके होंगे, ठीक। तो यहाँ पे सबसे पहले बोल रहा है मीनिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब देखिए आपने जब मुझसे अकाउंटिंग प्रिंसिपल के बाद देखे थे तो उसमें आपने देखा था फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है, तो आपको पता है कि प्रॉफिटेबिलिटी एंड फाइनेंशियल पोजीशन बताने के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया जाता है, जो कि अकाउंटिंग ईयर के एंड में बनता है, ठीक है। तो एक तरीके से बोला जो भी हमने फाइनेंशियल अकाउंटिंग की है उसका ये फाइनल प्रोडक्ट है। आपको पता है कि इनकम स्टेटमेंट बनता है जो कि प्रॉफिटेबिलिटी बताता है, और इसी तरीके से स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन या आप बोल सकते हैं कि Balance Sheet बनती है जो कि एसेट्स और लाइबिलिटी की डिटेल बताती है कि लास्ट में क्लोजिंग बैलेंस क्या आ रहा है, ठीक है। तो ये बोल रहा है thus financial statements refer to the statement that show the financial position and result of business activities at the end of accounting period. Normal part है, आप चाहे तो ये जॉन एंड मेयर की देख सकते हो। तो इसने क्या बोल दिया, the term financial statements as used in modern business refer to two statements which the accountant prepare at the end of the period of time for a business enterprise. अब दो स्टेटमेंट क्या होंगे, Balance Sheet या जिसको हम बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, या इनकम स्टेटमेंट जिसको हम बोलते हैं पीएनएल स्टेटमेंट। लेकिन इसके अलावा आपको कंपनी एक्ट में पता है कि और भी स्टेटमेंट होते हैं, तो ये नीचे कवर कर रखे हैं मैंने क्योंकि ये दो ही नहीं होते। इसके अलावा कैश फ्लो स्टेटमेंट भी होता है, इसके अलावा statement of change in equity भी होता है, और एक एक्सप्लेनेटरी नोट अगर देना है तो आप वो भी दे सकते हो। कैश फ्लो स्टेटमेंट सारी कंपनीज के लिए ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे बोल रहा है कि one person company, small company और डॉर्मेंट कंपनी के लिए कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना जरूरी नहीं है। यहाँ पे ये सेक्शन याद रख लेना, सेक्शन टू सब सेक्शन फोर्टी बोल रहा है कंपनी एक्ट 2013 का। उसके अकॉर्डिंग बोल रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या इंक्लूड होगा, Balance Sheet तो होगी, पीएनएल होगा अकाउंट। अब देखिए बोला balance sheet as at the end of the financial year, तो याद रखना एज एट, पहले तो आप क्या करते थे एज ऑन, एज एट, यानी शुरू शुरू में जिन्होंने पढ़ा होगा, जैसे हमने पढ़ा एज ऑन भी करते थे, एज एट भी करते थे, हम हॉरिजॉन्टल भी पढ़ते थे और वर्टिकल भी पढ़ते थे। लेकिन आप बोल सकते हैं कि जैसे शेड्यूल थर्ड रिवाइज आया तो उसके हिसाब से क्या हुआ, Balance Sheet का पार्ट सिर्फ वर्टिकल फॉर्मेट ही हो गया। तो वर्टिकल में आप क्या देखते हो, दो पार्ट देखते हो जब भी Balance Sheet का पार्ट देखते हो, equity and liability and asset. Equity liability की चार हेडिंग होती है, एसेट की दो हेडिंग होती है, जो अभी कवर करेंगे, ठीक। फिर वैसे आप स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का पार्ट देखते हो। एक और चीज़ याद रख लेना, जो Balance Sheet होता है जनरली वो पॉइंट ऑफ टाइम की बात करता है, जबकि बाकी सारे स्टेटमेंट जनरली जो होंगे वो पीरियड ऑफ टाइम की बात करेंगे, कर सकते हैं, ठीक है। पीएनएल अकाउंट जनरली जो होता है वो period of time. Point of time का मतलब क्या होता है कि आप जब भी Balance Sheet बनाते हैं वो किसी भी पर्टिकुलर पार्ट के लिए बना सकते हैं, जरूरी नहीं कि आपको ईयर एंड पे बनानी हो। जबकि पीएनएल जनरली जो होता है वो क्या होता है, पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है। पीरियड ऑफ टाइम का मतलब क्या हो गया कि एक पर्टिकुलर पीरियड है, एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च, तो आपको पता है कि आप जो पीएनएल यानी रिजल्ट देखना चाहते हो वो साल के एंड में देखना चाहते हो। जबकि यहाँ पे Balance Sheet जो है वो बोल रहा है as at the end of the financial year. तो एस एट the end का मतलब क्या हो गया कि आप किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे बना सकते हो जब भी आपको क्या करना है, क्लोजिंग बैलेंस देखना है एसेट्स का, लाइबिलिटी का, तो इसलिए हम जनरली बोलते हैं पॉइंट ऑफ टाइम। इसलिए जब भी आपसे एग्जाम में पूछे कि balance sheet at a period of time होता है क्या जो बनता है, तो आप क्या बताओगे, नहीं, वो पॉइंट ऑफ टाइम बनता है। क्योंकि अगर आपको मैं बोलूँगा कि जैसे देखो आपका थर्टी फर्स्ट मार्च को अकाउंट क्लोज हो रहा है, लेकिन अगर आप क्लोजिंग बैलेंस थर्टी फर्स्ट दिसंबर को देखना चाहते हो तो आप Balance Sheet बना सकते हो, ठीक है। जबकि पीएनएल क्या है, एक पीरियड ऑफ टाइम की बात करता है, तो हम बोल सकते हैं फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च। तो इसलिए हम जनरली पीएनएल जब भी देखिए आप क्या करते हो, जो भी प्रॉफिट लॉस चार्ज करते हो वो साल के एंड में चार्ज करने ही करते हो। तो ये सोच के चलिए कि ये पीएनएल पीरियड ऑफ टाइम है और Balance Sheet क्या पॉइंट ऑफ टाइम है। आपके लिए आसानी रहेगी ताकि आपको कभी दिक्कत नहीं हो आगे, ठीक है। अब यहाँ पे यहाँ पे बोल दिया कि मैंने आपको बताया जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है वो जनरली ये कंपनी इंक्लूड नहीं करती, वन पर्सन, स्मॉल और डॉर्मेंट। शॉर्ट में बता देता हूँ, वैसे तो देखिए लीगल एस्पेक्ट में आपका ये आ जाता है, कंपनीज एक्ट 2013 में काइंड ऑफ कंपनीज में ये सारा पार्ट आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे तो मैंने कवर नहीं करा। तो वन पर्सन कंपनी का मतलब क्या होता है, देखिए ऐसी कंपनी यानी वन पर्सन कंपनी ऐसी कंपनी है जिसमें हम बोल सकते हैं कि एक मेंबर होता है, क्योंकि नाम ही क्या है वन पर्सन, तो एक मेंबर वही जनरली क्या होता है डायरेक्टर होता है। क्योंकि आप वैसे अलग क्राइटेरिया देखोगे पब्लिक प्राइवेट का तो वो अलग अलग होता है, उसमें डायरेक्टर क्या होता है ज़्यादा चाहिए होते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक ही पर्सन है तो वही मेंबर वही डायरेक्टर होगा। इसकी मिनिमम पेड अप कैपिटल क्या होती है वन लाख। याद रखना ये प्राइवेट कंपनी होती है, ये स्मॉल कंपनी भी क्या होती है प्राइवेट कंपनी ही हो सकती है, क्योंकि जब भी इनकी आप डेफिनेशन देखोगे ये बोलेगा अदर देन पब्लिक कंपनी, ऐसे बोलेगा जनरली। तो यहाँ पे वन पर्सन कंपनी में क्या होता है अदर देन पब्लिक मतलब ये प्राइवेट कंपनी होती है। वही प्राइवेट कंपनी का मतलब क्या हो गया कि शेयर ट्रांसफ़र जो भी होते हैं वो नहीं हो सकते, उस पर रेस्ट्रिक्शन लगाती है, या पब्लिक में एक तरीके से इन्विटेशन इनवाइट नहीं कर सकती सिक्योरिटीज़ के लिए परचेज करने के लिए, जैसे जो पब्लिक कंपनी करती है जो कि इशू करती है मार्केट में शेयर, ये जनरली नहीं कर सकती यानी इनवाइट नहीं कर सकती। तो इस तरीके से शॉर्ट शॉर्ट में आपको देखना है। अगर आप स्मॉल कंपनीज का पार्ट देखोगे तो इसको स्मॉल कंपनीज में मैंने क्या बताया अदर देन पब्लिक कंपनी, लेकिन इसमें भी क्या है स्मॉल कंपनी में क्राइटेरिया पूरा करना पड़ता है कि पेड अप शेयर कैपिटल जो है ना वो पचास लाख से ज़्यादा नहीं हो, ये बोल दिया। या और सच हायर अमाउंट ऐसे जनरली आ जाता है, तो वो तो देखो आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। तो मैं तो शॉर्ट में बता रहा हूँ कि अगर आपको नॉर्मल देखना है तो जिनकी पेड अप शेयर कैपिटल पचास लाख से ज़्यादा नहीं हो, या जो टर्नओवर की बात करता है वो दो करोड़ रुपए से ज़्यादा नहीं हो, उसके अंदर भी आता है तो या नहीं बोल रहा, सॉरी एंड और बोल दो, यानी तथा एंड करना है, यानी दोनों कंडीशन साथ में पूरी होनी चाहिए। पहले और लगता था लेकिन बीच में एक बार अमेंडमेंट आया था, यानी शायद 2015 इसमें, तो स्मॉल कंपनीज के केस में क्या कर दिया, एंड लगा दिया। कहने का मतलब पेड अप शेयर कैपिटल पचास लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और साथ में इसके साथ एक और कंडीशन भी पूरी करनी पड़ेगी दोनों, जिसमें बोल दिया टर्नओवर जो है प्रॉफिट एंड लॉस के हिसाब से वो दो करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे ये दोनों हो जाती है तो स्मॉल कंपनी हो जाती है। इसके अलावा भी और पार्ट होते हैं लेकिन हमें डिटेल में भी जाना ही नहीं है। डॉर्मेंट कंपनी मतलब क्या हो गया, आपको पता है कि डॉर्मेंट का मतलब होता है इनएक्टिव या इनऑपरेटिव कंपनी। इसका मतलब क्या हो गया, ऐसी कंपनी जिसको आपने इनकॉर्पोरेशन कर लिया लेकिन वो ऑपरेट नहीं कर रही, मतलब बिजनेस एक्टिविटीज़ नहीं चला रही। तो इसका मतलब आपने क्या बोला कि सर जब ऑपरेट किया होगा तो शुरू में तो रजिस्ट्रेशन किया होगा, हाँ तो वो कर सकती है पर सिग्निफिकेंट ट्रांजेक्शन नहीं कर सकती। तो यानी सिग्निफिकेंट में कौन से आएंगे, वही बिजनेस एक्टिविटी के पार्ट। तो सिग्निफिकेंट के अलावा कौन से ट्रांजेक्शन होंगे, देखो शुरू में उसने क्या करा होगा, रजिस्ट्रार से रजिस्ट्रेशन कराया होगा, वो तो करेगी करेगी, ठीक है, शेयर इशू करे होंगे या नॉर्मल पार्ट कैपिटल के लिए तो वो करी होगी, लेकिन ये क्या है अभी उसके बाद बिजनेस एक्टिविटी नहीं कर रही, ऑपरेशन नहीं करी, बिजनेस के काम नहीं कर रही, तो वो डॉर्मेंट हो गई। डिटेल में पार्ट कंपनीज एक्ट 2013 में कवर करेंगे। अब financial year, financial year generally आप इनकम टैक्स के हिसाब से भी देखते हो, आपको बताया कि एक अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च, उसके हिसाब से आपने देखा होगा, ठीक। तो वैसे ही यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं किसके हिसाब से, कंपनी एक्ट 2013 के हिसाब से, सेक्शन टू सब सेक्शन 41 है, जिसमें क्या बोल दिया, ये बोल रहा financial year in relation to any company और body corporate means the period ending on thirty first day of March every year, ठीक, ये आ गया तो बिल्कुल ठीक है। फिर इसके साथ बोल दिया and where it has been incorporated on और after the first day of January of a year. अगर कंपनी क्या है एक जनवरी या उसके बाद रजिस्टर्ड हुई हो तो इसके बाद क्या बोल दिया, the period ending the thirty first day of March of the following year, यानी अगले साल। तो आपको अब देखो इस लाइन के हिसाब से बोल रहा है, अब ये मैंने चेक करी थी तो प्रॉपर सही है, कोई गलत नहीं है, पर ये बोल रहा है कि जैसे एक जनवरी को अगर, क्योंकि कंपनीज एक्ट के हिसाब से बोल रहा है, अगर एक जनवरी मान के चलो उन्नीस को रजिस्टर्ड हुई है इसके बाद, तो उस केस में क्या होगा, जो फाइनेंशियल ईयर होगा वो thirty first March twenty, thirty first March twenty, क्योंकि देखिए यही बोला the period ending the thirty first day of March of the following year, अगले साल के थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो इकतीस मार्च बीस, न कि इकतीस दिसंबर उन्नीस रहेगा, इकतीस मार्च बीस रहेगा। In respect where of where of financial statement of company और बॉडी कॉर्पोरेट is made up, तो इसलिए याद रखना ये पार्ट है। फिर आपको बोल दिया कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है सेक्शन 129 सबसेक्शन 1 के according shall give true and fair view of the state of the affairs of the company. इसका मतलब बिजनेस की जो भी पोजीशन है उसका सही और सच्चा विवरण दिया जाना चाहिए। फिर आपको बोल दिया comply with the accounting standard notified under section 133, जो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है उससे रिलेटेड जो भी गाइडलाइंस है वो पूरी करनी चाहिए। Shall be in the form as may be prescribed in schedule third. Schedule third में दो पार्ट आते हैं, पार्ट वन जिसे हम बोलते हैं कि Balance Sheet का पार्ट, और पार्ट टू जिसे हम बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल। याद रखना, आप ये मत सोचना पीएनएल और Balance Sheet, पीएनएल बनता है फिर Balance Sheet बनती है, नॉर्मल आप याद रखते हो तो कहीं पार्ट वन टू ऐसे याद रख लो। Part one balance sheet, part two statement of PNL, क्योंकि एग्जाम में एक बार आ भी चुका है कि शेड्यूल थर्ड का पार्ट टू किससे रिलेटेड है, तो आपको क्या बताना था, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से रिलेटेड, और पार्ट वन किससे रिलेटेड है, Balance Sheet से। अब देखिए कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक सिंपल सी आपको बताया कि इन्फॉर्मेशन जो भी होनी चाहिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मॉनेटरी फॉर्म में, तो नॉन मॉनेटरी टर्म नहीं आता, या अकाउंटिंग प्रिंसिपल मैंने आपको बता दिया। फाइनेंशियल स्टेटमेंट को आप हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट भी बोल सकते हैं, क्योंकि जनरली आपको बताया कि हिस्टोरिकल कॉस्ट के बेसिस पे आप जो फिक्स असेट्स जो भी परचेज करते हो वो मेंटेन करते हो, तो जनरली बोल रहा है ये पास्ट पीरियड से रिलेटेड होते हैं, इसलिए ये हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स भी कहलाते हैं। फिर या पर यहाँ तो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोल दिया क्योंकि आपको पता है कि आप बना रहे हो, आपने बना लिए, तो आपको पता है कि आपने फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च का जो भी पार्ट है वो आगे बनाया होगा, अप्रैल में, मई में, जून में, तो उसके जो रिकॉर्ड है वो पिछले ही हैं, ठीक, तो इसलिए बोल दिया हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स है। Financial statement present profitability through statement of PNL and financial position through balance sheet of an enterprise, ये तो आपको बताइए। फिर आपको बोल दिया कि ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये अलग अलग यूजर्स को मिल जाती है। इंटरनल यूजर्स जैसे हम बोल सकते हैं owner, employees, management, external users हो गए, बैंक हो गई, हम बोल सकते हैं सप्लायर हो गए, डेटर्स हो गए यानी कस्टमर की बात कर रहे हैं, शेयर होल्डर्स हो गए, पॉसिबल शेयर होल्डर्स हो गए जो इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गए, वो सारा पार्ट इसमें आ गया। अब देखिए ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बोल ही रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने का रीज़न ही है कि बहुत सारे जो यूजर्स हैं जो कंपनी के थ्रू बेनिफिट उठाएंगे या कंपनी भी जिनके थ्रू बेनिफिट उठाएगी, तो कंपनी उन यूजर्स को सही स्टेटमेंट देना चाहती है, और वो यूजर्स भी जो आपको दे रखे हैं सारे के सारे, वो इन्हीं इन्फॉर्मेशन के थ्रू कंपनी के साथ ट्रांजेक्शन करना चाहती है। तो इन यूजर्स के एक तरीके से डिसीजन मेकिंग में आसानी होगी कि वो डिसीजन ले या नहीं रहे, इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने की सोचे या नहीं सोचे, जो शेयर होल्डर की बात कर रहा हूँ, क्रेडिटर आगे माल देने की करे या नहीं करे, लोन प्रोवाइडर लोन देने की करे या नहीं करे, ये पार्ट आ गया। एम्प्लॉयज़ बिजनेस में यानी कहने का मतलब काम करने की करे या नहीं करे, यानी कहने का मतलब दूसरी दूसरे मैं बोल सकता हूँ कि बिजनेस में जाने की करे या नहीं करे, या पर्टिकुलर इसी बिजनेस में रहने की करे, ठीक। क्यों? क्योंकि एम्प्लॉय देखेंगे कि कंपनी हमें क्या कर रही है, बेनिफिट दे ही नहीं रही, इतना कंपनी कमा रही है फिर भी, या कंपनी हमें बोनस या हम बोल सकते हैं इंसेंटिव प्रोवाइड कर ही नहीं रही, जबकि कंपनी क्या कर रही है, आप फाइनेंशियल पोजीशन देख रहे हो तो बहुत स्ट्रांग है उसकी, अच्छी चल रही है, लेकिन तब भी आपको इतना बेनिफिट नहीं दे रही, तो आप दूसरी जगह जाने की कर सकते हो।
ठीक, तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं, to provide necessary information in relation to financial position of business enterprise. अब देखिए मैं जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये मैंने ना अकाउंटिंग प्रिंसिपल में भी नॉर्मल मान के चलो कि आपने आपको बताया मैं, तो यहाँ पे देख सकते हो कि आपने यूजर्स का पार्ट देखा था, वहाँ पे मैंने बता दिया था। फिर यहाँ पे देखिए आपको बताया कि फाइनेंशियल पोजीशन की नेसेसरी इन्फॉर्मेशन देने के लिए, to present necessary information relating to profitability. तो दोनों पार्ट क्या गए, एक Balance Sheet का पार्ट आ गया, एक इनकम स्टेटमेंट का आ गया। फिर आ गया वही डिफरेंट ग्रुप्स को एसेंशियल और सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन देने के लिए आ गया पार्ट। फिर to present base for future decision, जब भी आपको क्या करना है फ्यूचर डिसीजन लेने हैं तो आप पास्ट के रिजल्ट के बेसिस पे फ्यूचर डिसीजन लेने की सोचोगे कि हमने क्या गलती की थी, अब हम गलती ना करें, तो आगे फ्यूचर डिसीजन मेकिंग आसान हो जाएगी। फिर वही ट्रू एंड फेयर व्यू देना पीएनएल और फाइनेंशियल पोजीशन का, मतलब वही पीएनएल और Balance Sheet का। To provide knowledge about the work done by the business concern for upgradation of social environment. वही आजकल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रहती है, तो वो सारा पार्ट बताने के लिए हमने क्या क्या इश्यूज सोशली किए हैं। फिर देखिए Balance Sheet ऑफ कंपनी की बात कर रहा है, तो आपको पता है कि शुरू शुरू में तो वही बोलेगा कि at the end of the each financial year क्या बनाया जाता है, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल और Balance Sheet बनाई जाती है, जिसको फाइनल अकाउंट बोला जाता है। Basic statement of company should be in the format given in schedule third, मैंने आपको बताया। अब पार्ट वन किससे रिलेटेड होता है, Balance Sheet, ठीक है, और पार्ट टू किससे रिलेटेड होता है, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से, जो कि शेड्यूल थर्ड के अंदर आता है। जनरल इंस्ट्रक्शन आपको दे रखी है जो नीचे अभी मैं बताऊंगा। ये बोल रहा है according to schedule third of company 2013 new vertical format of balance sheet is as follows. तो याद रखना Balance Sheet और पीएनएल का वर्टिकल बनता है कंपनीज के केस में, हॉरिजॉन्टल नहीं बनता, ठीक है। तो क्या पता आपके वन लाइनर आ जाए या स्टेटमेंट वन या वन टू थ्री फोर ऐसे चार स्टेटमेंट आ जाए और बोल दे कि दो ऑप्शन कौन से सही है, तीन ऑप्शन कौन से सही है, या इसमें से कौन सा इनकरेक्ट है, ऐसे भी बोल सकता है। तो इस तरीके से आप क्या सकते हैं, तो छोटे छोटे पॉइंट देखिए, जैसे balance sheet is a point of time होता है, तो एक बार पूछ लेता पीरियड ऑफ टाइम, तो वो लोगों ने गलत कर दिया। तो इस तरीके से याद रखना balance sheet point of time का पार्ट कवर करता है, तो वो छोटे छोटे पॉइंट आपको याद रहने चाहिए। पर्टिकुलर्स not number, ये देखो आपको दे रखा है करंट ईयर का फिगर और ये प्रीवियस ईयर का फिगर, इस तरीके से बनता है। अब मैंने आपको बताया कि दो पार्ट आते हैं, एक है इक्विटी एंड लाइबिलिटी और एक है आपका एसेट्स का पार्ट, ठीक है। इक्विटी एंड लाइबिलिटी में चार हेडिंग आती है, तो आपको देखो याद रखना है, अगर आप स्टोरी बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो। मैं जनरली प्रेफर नहीं करता क्योंकि अगर मैं पंद्रह चीज़ों की पंद्रह स्टोरी बनाऊंगा तो मैं खुद ही कंफ्यूज हो जाऊंगा किस किस की बनानी है। तो यहाँ पे एक तरीके से आप क्या करोगे, जब प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप याद हो जाता है। जैसे देखो मैंने आपको बोला share holder fund, share application money pending allotment, non current liability और करंट लाइबिलिटी, ये इसके चार हेड होते हैं और एसेट्स के दो हेड होते हैं, नॉन करंट और करंट। अब आपको शेयर होल्डर फंड में तीन याद रखने, ठीक है, share application money pending allotment क्या है। अभी देखो थियोरेटिकल पार्ट नीचे सारा आएगा, तो अभी मैं आपको बताऊं फिर वापस नीचे बताऊं तो वो डबल डबल वीडियो बन जाएगी। इस चक्कर में क्या करेंगे अपन, जैसे जैसे थियोरेटिकल पार्ट आता जाएगा साथ साथ एक्सप्लेन करता जाऊंगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल भी हैं, तो वीडियो नहीं तो क्या हो जाएगी, ये दो घंटे की बन जाएगी सिर्फ Balance Sheet की। तो आप हमें क्या करना है, इसको एक घंटे या एक घंटे दस मिनट में कवर करना है, तो सारा पार्ट हो जाएगा आराम से। तो देखिए शेयर होल्डर फंड ये हो गया, share capital, reserve and surplus, money received against share warrant. Share capital का जो पार्ट है मैं आपको कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में बताऊंगा, इसलिए मैंने इसके डिटेल पार्ट कवर नहीं करा। वैसे आपने जनरली पढ़ा होगा इसमें authorise, issued, subscribe, paid up, ये सारी कैपिटल का पार्ट आता है, ठीक है। रिजर्व कैपिटल भी होती है, तो वो सारा पार्ट क्या कवर करेंगे हम कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के पार्ट में। लेकिन इसके अंदर मैंने रिजर्व एंड सरप्लस के नाम लिखे हुए हैं सारे के सारे, तो वो आपको पता चल जाएंगे। ये क्या होता है, ये क्या होता है पता चल जाएगा। अब देखिए नॉन करंट लाइबिलिटी में चार सब हेडिंग आती है। नॉन करंट जैसे शेयर होल्डर फंड में तीन है, वैसे नॉन करंट लाइबिलिटी में चार है, और करंट में भी चार है। अगर आपको नॉन करंट पता है तो करंट भी आपको पता चल जाएगी। जैसे देखिए लॉन्ग टर्म बोरिंग करंट में होती है short term borrowing. Deferred tax liability net, उसकी जगह ले लोगे trade payable. Other long term liabilities, तो वहाँ क्या बोलोगे, other short term liability. Long term provision क्या बोलोगे, शॉर्ट टर्म प्रोविजन। ऐसे अब देख सकते हो आप। देखिए मैंने देखा नहीं लेकिन फिर भी मुझे ध्यान रहती है, तो मैं तो क्या पढ़ाता रहता हूँ इसलिए मुझे ध्यान है, मेरे को सीक्वेंस से भी याद है। तो आपको सीक्वेंस से याद रखना है कि अगर हमने सब हेडिंग भी बोली तो वो भी सीक्वेंस में रहनी चाहिए। Long term borrowing, deferred tax liability net, other long term liabilities, long term provision. तो वैसे देखो लॉन्ग टर्म के साथ short term, other long term sorry deferred tax liabilities दे रखी है तो उसकी जगह मैंने ट्रेड पेबल बताया। अदर लॉन्ग टर्म की जगह अदर करंट या शॉर्ट टर्म जो आप बोलते हो, और लॉन्ग टर्म प्रोविजन की जगह शॉर्ट टर्म प्रोविजन आ गया। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। फिर देखो सिंपल पार्ट क्या है कि अगर आप भूल भी जाते हो तो आपको पता है शेयर होल्डर फंड में share capital reserve and surplus तो याद ही रहता है, जनरली इसमें कन्फ्यूजन रहता है, ठीक है। तो याद रखना सात सात, तो जब भी सात सात नहीं चल, देखिए अब स्टोरी बनाने में तो मैं बना लूँ, जैसे देखो लड़के लड़की साथ में जा रहे हैं, सामने आते समय ना लड़की के पेरेंट्स आ गए, दिख गए, तो लड़की ने बोला पीछे जा पीछे जा, साथ साथ नहीं चल, तो साथ साथ नहीं चल यानी शेयर होल्डर, सात मतलब शेयर एप्लीकेशन, तो आपको पता चल गया कि दो बार एस एस पार्ट आएगा। नॉन करंट लाइबिलिटी नहीं, और सी मतलब क्या है चल, यानी करंट लाइबिलिटी। तो इस तरीके से बना सकते हो, लेकिन देखिए वो आपके ऊपर होता है। स्टोरी तो बहुत सारी बन सकती है, सेम सीक्वेंस में भी बन सकती है स्टोरी कि नॉन करंट से आप करंट में चले गए, तो वो भी लोग बना सकते हैं। तो आपको बनाना है तो बना लेना। अब नॉन करंट में आपके पांच पार्ट आते हैं, क्या आते हैं पांच। फिक्स असेट, अब फिक्स असेट्स के अंदर भी सब पार्ट्स आते हैं चार। तो फिक्स असेट में देखो आपको ऐसे रटने की जरूरत नहीं, क्योंकि टेंजिबल इंटेंजिबल सबको पता रहती है। टेंजिबल पता रहती है जिसको देख सकते हैं छू सकते हैं, यानी land, building, plant, machinery, furniture. Intangible में क्या हो गया, गुडविल, पेटेंट, ट्रेडमार्क। तो आप सोचिए कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस किससे रिलेटेड होगा, टेंजिबल से, कि जैसे कोई बिल्डिंग अभी कंस्ट्रक्शन में चल रही है। इंटेंजिबल सोचिए किससे रिलेटेड होगा, इंटेंजिबल ये sorry intangible assets under development किससे रिलेटेड होगा, इंटेंजिबल एसेट से रिलेटेड।
कि कोई पेटेंट ट्रेडमार्क अभी क्या प्रोसेस में, यानी अभी तक उसका पूरा का पूरा रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ, आपकी कॉस्ट इंकर हो गई है और Balance Sheet की डेट आ गई, तो आपने तब तक क्या बोल दिया, अंडर डेवलपमेंट, ठीक। जबकि अगर आपने कोई परचेज कर दिया पेटेंट राइट और आपको मिल गया और आप आराम से उसका यूज़ कर रहे हो, तो आपको पता है कि उसकी वैल्यू आपको Balance Sheet में ईयर एंड पे दिखाती, आप दिखाते रहोगे, जनरली यही है। अब देखिए फिक्स एसेट के बाद क्या आता है, मैंने बताया पांच होते हैं नॉन करंट के, तो फिक्स एसेट, उसके बाद आपको क्या याद रहता है, जब आप नॉर्मल स्कूल में यानी इलेवंथ वाले पार्ट में ही पढ़ते थे तो आपको इन्वेस्टमेंट याद रहता था, फिर आप क्या बोलते थे, करंट असेट ऐसे बोलते थे, तो आपको जनरली ये दो तो याद रहते ही थे कि फिक्स एसेट और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। अब देखिए जैसे डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी है वैसे डेफर्ड टैक्स एसेट नेट है, क्या होता है इसका थ्योरेटिकल पॉइंट भी मैंने लिखा हुआ है। फिर long term loans and advances ये दिए हैं, लिए नहीं है याद रखना, अगर लिए होंगे तो वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग में आएगा, लाइबिलिटी वाले पार्ट में आएगा, ठीक है। ये long term loans and advances दिए हैं, ठीक। अदर नॉन करंट असेट्स ई वाला पार्ट, तो इसका मतलब क्या हो गया, जो ये चार हेडिंग में नहीं आ रही, फिक्स एसेट्स में, non current investment, deferred tax asset और long term loans and advances में, वो किस में चले आएंगे, अदर में। अब जैसे आप क्या करते हो, नॉन करंट सोचते हो तो वैसे ही करंट का पार्ट सोचना है, लेकिन करंट का थोड़ा सा अलग हो जाता है, क्योंकि देखिए फिक्स एसेट तो होती ही नहीं है, तो उसका नॉन करंट इन्वेस्टमेंट होता है, तो आपको पता है, तो नॉन करंट की जगह अब यहाँ पे करंट इन्वेस्टमेंट आ गया, तो ऐसे थोड़ा सोचते रहे। फिर उसके साथ देखिए उसका बाई इन्वेंट्रीज का पार्ट आ गया, ट्रेड रिसीवेबल आ गया, तो जो आपको ध्यान नहीं रहता आप कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट, तो आप याद रखना उसको फोर्थ नंबर में। तो आपको देखो ऐसा रखना है कि अगर करंट इन्वेस्टमेंट पहले आएगा, क्योंकि नॉन करंट से आपने करंट देखा, और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट हमेशा फोर्थ पे, तो आपको ये ध्यान आ जाएगा कि देखिए इन्वेंट्री और ट्रेड रिसीवेबल बीच में आएंगे, ठीक है। तो ऐसे पर्टिकुलर आप याद रख लीजिए कैसे भी। फिर short term loans and advances का, जैसे उसमें long term loans and advances है और वहाँ पे अदर नॉन करंट है, यहाँ पे अदर करंट एसेट्स का पार्ट आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा Balance Sheet का पार्ट याद हो गया कि हाँ सीक्वेंस में कैसे बनता है। तो सीक्वेंस में आप कैसे भी करके खुद के हिसाब से याद रखिए, ताकि आपको एक तरीके से आगे फ्यूचर में दिक्कत नहीं हो, या क्या पता सीक्वेंस का पार्ट एग्जाम में पूछ ले तो आपको पता रहना चाहिए। अब देखिए आपको जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखी है Balance Sheet से रिलेटेड, तो यहाँ पे क्या क्या बोल रखा है, सबसे पहले बोल रखा है करंट असेट। अब देखिए करंट असेट का मतलब क्या है ये बोल रखा है, तो आपको पता है कि करंट असेट्स का नॉर्मल जब आप अकाउंटिंग में पढ़ते थे, यानी कंपनीज के केस के रिलेटेड, इससे रिलेटेड नहीं पढ़ते थे, तो नॉर्मल क्या बोलते थे, ऐसी एसेट जो एक अकाउंटिंग ईयर में कैश में कन्वर्ट हो जाए करंट एसेट होती है। तो नॉर्मली तो आपको यही याद रखना है, लेकिन यहाँ पे कंपनी एक्ट के हिसाब से ये दे रखी है, बोल रहा है an asset shall be classified as current when it satisfy any of the following criteria, any of the following criteria, ये नहीं कि तीनों साथ पूरे करने, एनी ऑफ द फॉलोइंग. तो बोलते हैं it is expected to be realise in, ठीक है, in the company's normal operating cycle, it is expected to be realise in in the company's normal operating cycle और is intended for sale और consumption in the company's normal operating cycle. देखो मैंने ऐसे पढ़ा जिससे आपको समझ में आया, ये बोल रहा है कि या तो ये कंपनी के जो नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल है उसके अंदर रियलाइज हो जाए, या उस नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर ये बिक जाए या कंज्यूम हो जाए, यूज हो जाए। देखिए जैसे आप क्या करते हो, रॉ मटेरियल परचेज करते हो तो आपको पता है कि रॉ मटेरियल प्रोसेस हो रहा है, फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो रहा है, फिर उसके बाद उसको बेच के कैश रियलाइज कर रहे हैं, उसे बोलते हैं हम ऑपरेटिंग साइकिल। ऑपरेटिंग साइकिल 12 महीने से ज़्यादा की भी हो सकती है। तो कंपनी एक्ट के हिसाब से आप जनरली देखोगे तो ज़रूरी नहीं है कि आपका जो ईयर हो या सॉरी आपकी जो करंट असेट हो वो 12 महीने के अंदर ही हो, वो 15 महीने के अंदर भी हो सकती है। क्योंकि अगर आपका ऑपरेटिंग साइकिल 15 महीने का, इसका मतलब जो आप रॉ मटेरियल खरीदते हो, इनपुट लेते हो, प्रोसेस करते हो, आउटपुट बनाते हो, मतलब फिनिश गुड्स प्रोड्यूस करते हो, उसके बाद उसको बेचते हो, उससे जो कैश रियलाइज होता है तो उसको मिला के टोटल यानी एक ऑपरेटिंग साइकिल जो घूमते हुए जाती है पूरी, वो पूरे के पूरे उसमें कितने लग जाते हैं, 15 महीने लग जाते हैं। तो 15 महीने आपका ऑपरेटिंग साइकिल है, उसके अंदर जो भी आपको पैसा रियलाइज हुआ या जो आपने गुड्स बेचा या जो भी आपने रॉ मटेरियल, जो भी चीज़ें आपने कंज्यूम करी, वो सारा का सारा पार्ट आपका करंट असेट का होगा। तो वो 12 महीने का भी हो सकता है ऑपरेटिंग साइकिल, उससे कम का भी हो सकता है, उससे ज़्यादा का भी हो सकता है। और दूसरा part, it is held primarily for the purpose of being traded. Generally क्या है, व्यापार करने के लिए, मतलब बेचने के लिए, ऐसे बोल सकते हैं हम, बिजनेस में रखी गई हो, ट्रेड करने के लिए रखी हो। It is expected to be realise within 12 month after the reporting date. Reporting date क्या होता है, वही Balance Sheet पी एन एल की एंड डेट। तो जैसे मैंने बोल दिया 31 मार्च 20 है, ठीक है, तो अगले साल 31 मार्च 21 तक, क्योंकि बोल दिया विद इन 12 मंथ वो रियलाइज हो जानी चाहिए। तो जनरली आपको पता है कि स्टॉक वो बिकता रहता है, डेटर्स जिनसे आपको पता है कि जिन आपने 2 महीने की उधार दिए, 3 महीने की उधार दिए, तो उनसे पैसा मिलेगा। ऐसे सोचिए, prepaid expense, accrued income, income कमा ली लेकिन रिसीव नहीं हुई, तो वो करंट असेट्स में आएगी, क्योंकि आपको पता है कि उसकी मैच्योरिटी 12 मंथ के अंदर ही हो जाएगी। फिर इसने बोल दिया all other asset shall be classified as non current, बाकी सारी नॉन करंट कहलाएगी। अब देखिए ऑपरेटिंग साइकिल में यही बोल रखा है, it is a time between the acquisition of asset for processing and their realisation in cash और कैश इक्विवेलेंट। आ गया ना कि एसेट जो आपने खरीदी प्रोसेसिंग के लिए, तो आपको पता है कि आपने रॉ मटेरियल खरीदा होगा प्रोसेसिंग के लिए, आपने फिनिश गुड्स में कन्वर्ट किया और जैसे उसको बेचा तो उससे आपको कैश या उसके समान ही, मतलब वही कैश एट बैंक का पार्ट आ गया आपका, चेक इन हैंड आ गया, डिमांड ड्राफ्ट आ गया, तो वो सारा पार्ट आपको मिला जब आपने बेचा, ठीक है। तो where the normal operating cycle can not be identified, it is assumed to have duration of 12 month. अगर आपको बताया कि नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल आपको 15 महीने पता है तो वही लोगे, लेकिन अगर कुछ नहीं बोल रखा तो आप 12 महीने का ही कवर करोगे, मतलब वही रिपोर्टिंग पीरियड वाले 12 महीने कवर करोगे। अब करंट लाइबिलिटी का पार्ट, तो जैसे आपने देखा वो नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल में रियलाइज, तो यहाँ पे क्या बोलेगा, एक्सपेक्टेड टू बी सेटल्ड, क्योंकि जब हम नॉर्मल टर्म में करंट लाइबिलिटी देखते थे तो क्या बोलते थे, जो 12 महीने के अंदर पे हो जाती है, जो कि आपको जनरली सी वाली लाइन में मिलती है। लेकिन आपको बताया कि अगर नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल ज़्यादा का होगा या कम का होगा तो वो भी ले सकते हैं। It is expected to be settled in the company's normal operating cycle. देखिए कम का होगा 12 महीने का तो वो तो वैसे भी ऐसे आ जाएगा, लेकिन 12 महीने से ज़्यादा के लिए ही हम नॉर्मल बोलते हैं कि नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल, क्योंकि किसी किसी बिजनेस में जो ये सारा फिनिश गुड्स बन के आउटपुट निकलने में काफ़ी टाइम लग जाता होगा, क्या पता 14 मंथ लग जाते हो, 16 मंथ, तो इसलिए it is held primarily for the purpose of being Traded, it is due to be settled within twelve month after the preparation of balance sheet, ठीक। और बाकी सारी जितनी भी लाइबिलिटीज होगी वो नॉन करंट लाइबिलिटीज कहलाएगी। ट्रेड रिसीवेबल क्या होता है, आपको पता है कि आपने गुड्स बेचा तो आपने दो महीने तीन महीने की उधार दी, आपने सर्विसेज दी, तो आपको पता है कि आप अपने नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में जो भी गुड्स बेचते हो या सर्विसेज रेंडर करते हो उससे रिलेटेड जो भी अमाउंट ड्यू हो गया, मतलब जो आपको लेना है वो ट्रेड रिसीवेबल कहलाएगा। अब आपको पता है कि इसमें बी आर भी आ जाते हैं, क्यों आ जाते हैं, क्योंकि डेटर्स ही एक तरीके से क्या होता है बी आर, वो डेटर कन्वर्ट होकर क्या बन जाता है बी आर, तभी तो आप एंट्री क्या करते हो bills receivable account debit to debtors, क्योंकि आपने श्योरिटी के लिए बिल लिखा, ठीक। तो ट्रेड रिसीवेबल में debtor and B R. Trade payable की बात करोगे तो इसमें क्या हो गया, जो भी आपने गुड्स खरीदे हैं या सर्विसेज रिसीव्ड की है नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में, उससे रिलेटेड जो आपको अमाउंट देना है, ठीक है, यानी अमाउंट जो आपको पे करना है, अमाउंट पेबल, ये अमाउंट रिसीवेबल, और यहाँ पे देखो ड्यू तो दोनों ही टर्म में बोल सकते हैं याद रखना, तो यहाँ पे हम बोलेंगे अमाउंट रिसीवेबल और यहाँ पे हम बोलेंगे अमाउंट पेबल, तो इसलिए इसका नाम क्या गया ट्रेड पेबल, जिसमें क्या आता है क्रेडिटर। और अगर आपने बिल एक्सेप्ट कर लिया, सामने वाले ने लिखा, आप ड्रॉई हो, आपने एक्सेप्ट कर लिया, सामने वाला ड्रॉर है क्योंकि उसने बेचा है माल, आपने खरीदा है, तो आपके लिए क्या बन जाएगा बीपी, ठीक। तो आपकी एंट्री क्या हो जाएगी creditors account debit to bills payable, ऐसे हो जाएगी। फिर आपको देखिएगा बोला to disclose the items given in the balance sheet, the term schedule was used earlier. पहले क्या होता था शेड्यूल नंबर बोलते थे, अब क्या बोलते हैं नोट्स टू अकाउंट। इसलिए जब भी आप Balance Sheet का फॉर्मेट देखते हो तो आपको जो ये फिगर्स दे रखे होते हैं, इसके साथ यहाँ पे क्या लिखा हुआ आता है नोट नंबर लिखा हुआ आता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्या बोल रही है। तो बोला नोट्स टू अकाउंट यूज करते हैं, now a company shall disclose the following in the notes to account. अब देखिए एक्सप्लेनेशन दे रखा आपको इक्विटी एंड लायबिलिटी का। तो शेयर होल्डर फंड में आपको बताया कि आपने तीन हेडिंग देखी, सब हेडिंग बोल सकते हैं क्योंकि शेयर होल्डर फंड हेडिंग है, तो तीन सब हेडिंग देखी, share capital, reserve and surplus, money received against share warrant. अब शेयर कैपिटल का पार्ट तो मैंने आपको बोला कि कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में फॉर्मेट के थ्रू बता दें बता दूंगा या एक क्वेश्चन के थ्रू आपको बता दूंगा कि कैसे ऑथोराइज इशू सारा पार्ट आता है। लेकिन अब रिजर्व एंड सरप्लस देखिए, रिजर्व एंड सरप्लस में क्या क्या आते हैं, तो देखिए ये भी आपको पता ही है, आपने कहीं ना कहीं जैसे पार्टनरशिप में देखे तो वैसे आपने कंपनीज में भी आपको ध्यान रहते हैं। जनरली आपको क्या ध्यान रहता है, सिक्योरिटी प्रीमियम का पार्ट याद रहता है और कैपिटल रिजर्व का पार्ट याद रहता है। फिर इसके अलावा आपको कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व ध्यान आ जाता है, जो जनरली आपने मेरे हिसाब से redemption of preference share capital में देखा होगा, ठीक है। फिर आपने सिक्योरिटी प्रीमियम का पार्ट देखा जिसमें आपने सिक्योरिटी प्रीमियम का यूज़ भी देखा है कि कैसे होता है, लेकिन वो तो हम किस में पढ़ेंगे, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में पढ़ लेंगे। डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व का पार्ट है तो ये आपने डिबेंचर्स के रिडम्पशन के केस में देखा होगा, debenture redemption reserve. Revaluation reserve का पार्ट है तो ये जनरली हम बोल सकते हैं कि जो भी प्रॉफिट होता है एसेट्स को यानी फिक्स एसेट्स को रिवैल्यू करने पर, तो उससे रिलेटेड पार्ट आ गया। या जो भी लॉस वॉस का पार्ट है तो हमने तो रिवैल्यूएशन रिजर्व की बात की है। अब शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग की बात करें तो शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग का मतलब क्या हो गया, ये भी जनरली देखिए कई जने बोलते हैं कि शेयर कैपिटल में आएगा, कई बोलते हैं, तो ये तो मुझे किस में दिखा, रिजर्व एंड सरप्लस में ही दिखा, क्योंकि ये किससे रिलेटेड है, एम्प्लॉय से रिलेटेड। क्योंकि कंपनी ने क्या करा, एम्प्लॉय का ऑप्शन दिया कि आपके पास दो साल है, आपके पास वेस्टिंग पीरियड कितने का है टोटल मिला के हम बोल सकते हैं कि आपके पास दो साल का वेस्टिंग पीरियड है और एक साल का एक्सरसाइज पीरियड है, मतलब टोटल मिला के आपके पास तीन साल है। इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, जो हम आपको शेयर दे रहे हैं, ठीक, जो हम आपको शेयर दे रहे हैं, जैसे मान के चलो कि उनको ऑप्शन बोलते हैं, तो हम आपको वन थाउजेंड के ऑप्शन दे रहे हैं, अब आप परचेज कर सकते हो। अभी मार्केट प्राइस क्या चल रही है इसकी, टू हंड्रेड रुपीज़ चल रही है, लेकिन आप इसको फिफ्टी रुपीज़ में खरीद सकते हो। और इसकी फेस वैल्यू कितनी थी, टेन रुपीज़ की। फेस वैल्यू यानी नॉमिनल वैल्यू टेन रुपीज़ है, और यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि मार्केट वैल्यू चल रही है टू हंड्रेड रुपीज़, लेकिन आप फिफ्टी रुपीज़ में खरीद सकते हो। अब वो किसके ऊपर है, एम्प्लॉयज़ के ऊपर है कि वो खरीदे या नहीं खरीदे। तो जो ये आपको पता है कि टू हंड्रेड रुपीज़ प्राइस चल रही है मार्केट, और ये ऑप्शन, सॉरी ऑप्शन बोल रहा हूँ, एक्सरसाइज प्राइस है, तो इसका जो डिफरेंस का पार्ट है वो जनरली कंपनी के किसमें चले जाएगा, शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट में चले जाएगा, जो कि वो रिजर्व एंड सरप्लस में जब तक दिखा देगी। अब देखिए इसका डिटेल पार्ट तो देखिए मेरे हिसाब से कवर होगा नहीं, क्योंकि अपने कोर्स से रिलेटेड पार्ट में ज़्यादा इसका नहीं दे रखा। तो आप इसको नॉर्मल नॉर्मल टर्म में देखना कि रिजर्व सरप्लस में आ जाएगा। बाकी अदर रिजर्व कोई स्पेसिफिक नेचर की हो, जैसे आपको बोल दिया कि specified the nature and purpose of each reserve and the amount in respect thereof, तो बोल दिया कि स्पेसिफाइड कर देगा जो भी रिजर्व का नेचर है, पर्पज, जैसे सब्सिडी रिजर्व तो वो सब्सिडी के लिए, टैक्स रिजर्व वो टैक्स से रिलेटेड है। ऐसे कई नाम हो जाएंगे जो स्पेसिफिक पर्पज के लिए बने हुए होंगे। फिर आपका सरप्लस याद रख लेना, ये सरप्लस जरूरी है समझने के लिए कि सरप्लस का मतलब क्या होता है कि balance in statement of P and L disclosing allocation and appropriation such as dividend, bonus share and transfer to from reserve etcetera. देखिए इसमें जनरली आपने ये देखा होगा, अगर आपने नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कभी आपने प्रैक्टिकल क्वेश्चन किए होंगे तो आपने देखा होगा नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है करंट ईयर का, उसके साथ क्या होता है कि वो जो ओपनिंग बैलेंस जोड़ देते हैं अपन, ठीक है, तो हम क्या बोलते हैं कि ईयर एंड तक हमारा टोटल प्रॉफिट ये आ गया, फिर उसमें से हमने क्या कर दिया, एप्रोप्रिएशन और अलोकेशन का पार्ट क्या कर दिया, लेस कर दिया। तो जैसे हम क्या करते हैं, प्रपोज डिविडेंड आपको ध्यान हो तो वो लेस कर देते हैं। तो इसमें ये सारे पार्ट, प्रपोज डिविडेंड, उस पर डिविडेंड टैक्स का पार्ट कितना है, तो जब भी देखो टैक्स तो लेस किया हुआ है, तो हम क्या बोलेंगे, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का पार्ट आया, प्लस हम बोल सकते हैं कि जो ओपनिंग बैलेंस प्रॉफिट का भी, भी था, तो आपको पता है कि बिगिनिंग में जो बैलेंस था प्लस साल के दौरान जो प्रॉफिट आया टोटल जुड़ा, उसमें से जो हमने अलोकेशन एप्रोप्रिएशन डिस्क्लोज कर दिए, जैसे प्रपोज डिविडेंड का पार्ट आ गया, उस पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स आ गया, फिर बोनस शेयर आ गए, और जितने भी रिजर्व्स जो हमने पढ़े जैसे, तो वो सारे के सारे पार्ट आपने अगर लेस किए, जैसे ट्रांसफर टू रिजर्व के जो भी पार्ट है वो लेस किए, तो बाद में जो बचा वो क्या बचा आपके पास, balance of profit carried to balance sheet, जो कि Balance Sheet में जाएगा, तो वही सरप्लस का पार्ट कहलाएगा। ठीक है, तो ये जरूर याद रखना। फिर आपको debit balance of statement of P and L दे रखा है, मतलब क्या है, अगर नेगेटिव फिगर है तो पहले क्या करते थे आप, जब आपकी नॉर्मल हॉरिजॉन्टल बनती थी तो आप अलग से दिखाते थे, अब वर्टिकल बनती है तो आप क्या करोगे, इसको रिजर्व एंड सरप्लस जो पार्ट है उसके अंदर ही क्या करोगे, लेस कर दोगे।
तो ये बोल रहा है debit balance of statement of P N L shall be shown as a negative figure under the head surplus. Similarly the balance of reserve and surplus after adjusting negative balance of surplus if any shall be shown under the head reserve and surplus even if the resulting figure is in the negative. इसका मतलब क्या है, अगर आपका ये स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का बैलेंस बहुत ज़्यादा नेगेटिव है तो हम बोल सकते हैं कि जैसे देखिए मैंने आपको बोला कि बिगिनिंग में जो बैलेंस था प्रॉफिट का तो वो तो आपका आ रहा है ट्वेंटी थाउजेंड और आपका है ना fifty thousand statement of PNL का नेगेटिव बैलेंस आया मान के चलो, तो आपको बाहर भी क्या दिखाना पड़ेगा, थर्टी थाउजेंड ही दिखाना पड़ेगा नेगेटिव, क्योंकि माइनस के फिफ्टी में से प्लस के ट्वेंटी गए तो माइनस का थर्टी, तो आपको बाहर भी नेगेटिव फिगर दिखाना पड़ेगा। अब देखिए शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग क्या होता है, अच्छी बात है दे रखा है, मैंने आपको समझाया, उससे रिलेटेड पार्टी दे रखा है कि जनरली किसको दिया जाता है, एम्प्लॉय को ऑप्शंस के फॉर्म में ग्रांट किया जाता है, employees and officer of the company को, to apply for purchase of certain quantum of shares at a future date. तो जैसे मैंने आपको बताया वेस्टिंग पीरियड भी होता है इसमें और एक्सरसाइज पीरियड भी होता है at a pre determined price. तो जैसे मेरे एग्जांपल में मैंने आपको बताया था कि फिफ्टी रुपीज़ में खरीदने के लिए आपको ऑफर दे दिया, तो लोअर प्राइस पे दिया, मतलब कंसेशनल प्राइस पे देन द मार्केट प्राइस, तो उसे हम बोलते हैं शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट। और मैंने ये भी बता दिया कि देखो कितने डिफरेंस से रिलेटेड आता है कि फिफ्टी रुपीज़ में आपको दिया कंपनी ने, मार्केट में प्राइस चल रही थी टू हंड्रेड, ठीक है, तो कंपनी क्या करती है, डेफर्ड एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस नाम से एक अकाउंट बनाती है, डेबिट करती है, तो उतने से ही शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग को उस वक्त क्रेडिट करती है। अब एंट्रीज तो मुझे आती भी है अभी, ठीक है, जैसे बी कॉम फर्स्ट ईयर में हमारे ये चलता है, लेकिन एंट्रीज मैं करा के आपको करूँगा क्या, थ्योरेटिकल पार्ट ही बताना था हल्का सा, इसलिए। अब देखिए प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस आपको पता है कि ए एस ट्वेंटी सिक्स के हिसाब से Balance Sheet में प्रीलिमिनरी एक्सपेंस नहीं दिखाया जा सकता, तो ये बोल रहा है कि इसको राइट ऑफ करना पड़ेगा, तो किस साल, जिस साल वो इंकर हुआ है, तो ये नहीं कि इसको चार साल पाँच साल में राइट ऑफ करोगे। इनकम टैक्स के हिसाब से आपको पता है कि मेरे हिसाब से जहाँ तक ध्यान आ रहा है कि वन फिफ्थ यानी पाँच पाँच साल के अंदर उसको राइट ऑफ कर लेते हो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस को, लेकिन अकाउंटिंग में क्या बोल रहा है कि डायरेक्टली राइट ऑफ करो। तभी देखिए कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है कि अकाउंटिंग के हिसाब से और इनकम टैक्स के हिसाब से, फिर आपको इनकम टैक्स के हिसाब से चलना पड़ता है, तो जो आपने एक्सपेंस उसी साल अलाउ कर रखे हैं तो आपको उसमें से डिसअलाउ करने पड़ते हैं। तभी हम बोलते हैं कि अकाउंटिंग के हिसाब से जो बुक प्रॉफिट दे रखा है और जो इनकम टैक्स के हिसाब से टैक्स का प्रॉफिट दे रखा होगा वो डिफरेंस हो जाता है। तो इससे इसलिए इस केस में क्या बन सकती है, अगर आपने सही ढंग से नहीं दिखाया तो डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी या डेफर्ड टैक्स एसेट का पार्ट शो हो सकता है। These expense should be written off out of security premium first, then out of statement of PNL. तो ये सबसे पहले क्या बोल रहा है, किससे, सिक्योरिटी प्रीमियम यूज़ कर सकते हो, यानी security premium account debit to preliminary expense कर सकते हो। फिर अगर सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं है तो आप स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का यूज़ कर सकते हो। वैसे देखिए ये स्टेटमेंट था, मैंने कहीं से कवर किया हुआ है तो यहाँ पे दे रखे हैं पॉइंट, इसलिए मैंने कवर कर दिए। Discount and loss on issue of debenture write off होगा either in the period of debenture. तो आपको पता है कि आउटस्टैंडिंग डेबेंचर्स के प्रपोर्शन में क्या होता है, राइट ऑफ हो जाता है। अगर आपको पता है कि कोई डेबेंचर आपने वन लाख रुपीज़ के जैसे इशू करे और आपको पता है कि डिस्काउंट पे टेन परसेंट, टेन थाउजेंड, उस टेन थाउजेंड को क्या करोगे आप, राइट ऑफ करोगे।
तो हर साल पीएनएल से चार्ज करोगे। कैसे? पीरियड ऑफ डेबेंचर के केस में। तो देखिए आपको पता है कि अगर आपने पाँच साल के लिए डेबेंचर इशू करे और उसकी मैच्योरिटी पाँच साल बाद, यानी पेमेंट जो है वो इंस्टॉलमेंट में नहीं है, डेबेंचर पूरे के पूरे वन लाख रुपीज़ के आप पाँचवें साल के एंड में पे कर रहे हो, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे? डिवाइड बाय फाइव। तो हर साल टू थाउजेंड टू थाउजेंड आपको क्या करना है? पी एन एल से चार्ज करना है, ठीक। और इन फाइव ईयर बोल रखा है, ये मैं बोल नहीं सकता। देखिए ये तो किसी पर्टिकुलर मुझे पॉइंट में दे रखा था इसलिए मैंने कवर कर दिया। जरूरी नहीं कि डेबेंचर फाइव ईयर्स से रिलेटेड ही राइट ऑफ हो। आपको पता है कि अगर दस साल के लिए इशू कर रहे हैं तो डिवाइड बाई टेन कर दोगे, तो जरूरी नहीं ये पार्ट ऑफ फिर भी दे रखा है, तो ये अप्रॉक्स करके दे रखा होगा मेरे हिसाब से। तो ये कैपिटल प्रॉफिट से राइट ऑफ होगा या स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से राइट ऑफ होगा। अभी मैंने बी कॉम फर्स्ट ईयर की नई बुक कराई है तो यानी करवाई है, तो उसमें तो जनरली क्या हो रहा है कि ये सारा का सारा केस खत्म हो गया है और सारा का सारा उसी साल पीएनएल से राइट ऑफ हो रहा है, ठीक है। तो क्या पता चेंजेस हो गए हों, तो मुझे इतना भी आइडिया नहीं है और नेट पे मैंने सर्च करा, गूगल पे तो मिला नहीं है। अगर आपको पता चलता है तो ज़रूर बताइएगा। Discount and loss on issue of debenture, वैसे तो इसको हम क्या करते थे, ओवर द पीरियड जो डेबेंचर का आउटस्टैंडिंग डेबेंचर है उसके रेशो में राइट ऑफ कर देते थे। एक इक्वल इंस्टॉलमेंट का पार्ट आता है और एक जनरली आपको पता है कि हर साल क्या करते हो आप, डेबेंचर का अमाउंट इंस्टॉलमेंट में पे करते हो, तो उस केस में जो आउटस्टैंडिंग डेबेंचर है उसके प्रपोर्शन में ये डिस्काउंट बढ़ जाता है। फिर शेयर इशू एक्सपेंस और अंडरराइटिंग कमीशन की बात कर रहा है, तो ये भी जनरली तीन से पाँच साल के अंदर राइट हो जाते हैं, या तो कैपिटल प्रॉफिट से या स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल से। According to schedule third, PNL appropriation account will not be prepared. It means all appropriation should be shown in the notes to account. जैसे मैंने आपको बताया ना अभी कि surplus that is balance in statement of PNL showing allocation and appropriation, ऊपर जो दे रखा था, तो वैसे ही आपको दिखाना पड़ेगा कि नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, फिर उसमें आपने प्लस क्या कर दिया, बिगिनिंग का जो प्रॉफिट का बैलेंस था, फिर उसमें आपने अप्रोप्रिएशन और अलोकेशन के पार्ट मतलब डिविडेंड से रिलेटेड और रिजर्व से रिलेटेड पार्ट एडजस्ट करके लास्ट में बैलेंस ऑफ प्रॉफिट दिखा दिया, ठीक है। अब आपको बोल रहा है money received against share warrant, ये क्या होता है? देखिए इसमें जनरली ये बोल सकते हैं कि ये एक फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट है जो कि पब्लिक कंपनी इशू करती है। तो इसका मतलब क्या है, जैसे अगर मैं परचेज कर लेता हूँ ये, तो फ्यूचर डेट पे मुझे एक राइट मिल जाता है कि certain number of equity share मुझे मिल जाएंगे। तो फ्यूचर डेट पे मिलेंगे, कब मिलेंगे? अभी नहीं मिलेंगे, फ्यूचर डेट पे मिलेंगे। तो इस केस में हम क्या बोल सकते हैं, अलॉटमेंट अभी भी पेंडिंग है, अलॉटमेंट अभी भी पेंडिंग है। तो ये इसकी तरह नहीं है share application money pending allotment. यहाँ पे पहले से शेयर वारंट में क्या बोल दिया कि फ्यूचर डेट पे आपको number of equity, certain number of equity share का एक राइट मिल जाता है। जैसे आप ये शेयर वारंट दिखाओगे तो आपको पर्टिकुलर मिल जाएंगे। Money received against share warrant, अब देखिए आपको पता है कि कंपनी को मनी रिसीव हुआ है तो उसको शेयर कैपिटल में नहीं दिखाया जा सकता क्योंकि allotment of share is yet pending, अभी भी अलॉटमेंट ऑफ शेयर पेंडिंग है। So it includes in share holders fund showing separately. तो शेयर होल्डर फंड में क्या आता है, शेयर कैपिटल, फिर रिजर्व एंड सरप्लस, फिर money received against share warrant. ये तो हो गई पहली हेडिंग शेयर होल्डर फंड की। फिर दूसरी हेडिंग क्या थी, Share capital, share application money pending allotment, इसका मतलब क्या है, वही कंपनी ने क्या करे, पब्लिक में शेयर इशू करे, जैसे आप देखते हो ना इंस्टॉलमेंट में करती है। अब एप्लीकेशन का पार्ट आ गया। अब कंपनी जैसे क्या कर रही थी, वो अलॉटमेंट कर रही थी, मतलब शेयर कैपिटल में ट्रांसफ़र कर रही थी, पर उससे पहले ही Balance Sheet की डेट आ गई एंड की, इकतीस मार्च आ गई। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं कि कंपनी ने अभी तक क्या करे, अलॉट नहीं करे, एप्लीकेशन मनी तो रिसीव हो गई लेकिन शेयर का अलॉटमेंट नहीं करा, मतलब वो कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं किया। कब तक, Balance Sheet की डेट तक। तो उसे किस में दिखाएंगे, share application money pending allotment में दिखाएंगे। फिर अब आपका आ गया नॉन करंट लाइबिलिटीज़ का पार्ट। तो देखिए इस तरीके से पार्ट आ रहे हैं, डिटेल पार्ट है, तभी मैंने बोला कि आपको कहाँ तक बताऊंगा आज, Balance Sheet का सारा पार्ट बताऊंगा। और अगली वीडियो में पीएनएल और इनसे रिलेटेड या Balance Sheet पीएनएल के पास्ट ईयर के एट एमसीक्यूज़ हैं, यानी आठ क्वेश्चन ही है, वो कवर कर दूंगा। ठीक, अब देखिए नॉन करंट लाइबिलिटी में आपको बताया कि आपको चार पार्ट मैंने बताया, जैसे लॉन्ग टर्म बोरिंग बताया, फिर मैंने आपको बताया कि क्या याद रखना है डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी का पार्ट। जैसे आप करंट लाइबिलिटी में याद रखोगे तो शॉर्ट टर्म बोरोइंग और डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी की जगह क्या आ जाएगा आपका, वो ट्रेड पेबल का पार्ट आ जाएगा। ठीक, फिर अदर बताया long term, other long term borrowing या अदर नॉन करंट लाइबिलिटीज जो आप बोल सकते हैं। फिर फोर्थ पार्ट मैंने बताया आपका लॉन्ग टर्म प्रोविजन से रिलेटेड, तो वो कवर कर लेंगे। सबसे पहले आपको दे रखा है लॉन्ग टर्म बोरोइंग, इसका मतलब क्या है, such loans as taken by the company which are repayable after twelve month from the date of loan, तो जो बारह महीने से ज़्यादा पीरियड क्यों। ठीक, तो यहाँ पे कौन से बोल दिए, बॉन्ड्स या डेबेंचर बोल दिए, टर्म लोन बोल दिया। टर्म लोन क्या है, बैंक से ले सकते हो या अदर पार्टी से ले सकते हो, ये पार्टीज है, पैरिटीज नहीं है, other parties. Deferred payment liabilities, ऐसी लाइबिलिटीज जो आपको बताया कि जिसका पार्ट आपने रोक के रखा हुआ है कि आगे आप क्या कर रहे हो, बारह महीने बाद पे कर रहे हो, डेफर्ड पेमेंट लाइबिलिटीज़। तो आप पेमेंट क्या कर रहे हो उसको बारह महीने बाद, तो ये सोच के चलिए। तो अगर आपका कभी भी कोई भी पर्टिकुलर, या तो मैं ऐसा करूँगा कि आपको क्या करूँगा, कुछ एग्जाम्पल दे दूंगा आपकी प्रैक्टिस के लिए। अब उसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि एक्सप्लेन करने की जरूरत ही नहीं है, यहाँ पे बता रहा हूँ। तो वो पर्टिकुलर देखो आप जैसे सॉल्व कर लोगे, उसके बाद मैं आपको पीडीएफ में क्या करूँगा, उसके आंसर प्रोवाइड कर दूंगा। अगर किसी पर्टिकुलर पार्ट में आपको समझ में नहीं आ रहा तो मुझसे पूछ लेना, ऐसा कर लूँगा जिससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे क्या है, डेफर्ड पेमेंट लाइबिलिटीज़ का part, deposits repayable after twelve month. ठीक, तो यहाँ पे बताया कि जैसे हम पब्लिक डिपॉजिट्स की भी बात कर सकते हैं, कंपनी क्या करती है, इशू करती है, तो वो सारा पार्ट आ जाएगा। जैसे कंपनी ने क्या करे, फाइव ईयर्स की मैच्योरिटी वाले पब्लिक डिपॉजिट इशू करे, तो इसका मतलब कंपनी क्या करेगी, या तो फाइव ईयर बाद या इंस्टॉलमेंट बेसिस पे कर रही है पे, तो कंपनी क्या कर रही है, हर ईयर पे कर रही है। पर आपको पता है कि सारा का सारा जो अमाउंट है वो पाँच साल बाद पे होगा, इसलिए वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग का पार्ट बनेगा। कंपनी के लिए क्यों है लोन, क्योंकि देखो कंपनी क्या कर रही है, अमाउंट ले रही है, तो एक तरीके से कंपनी को पता है कि कंपनी को मैच्योरिटी पे पे करना है, तो जहाँ पे भी पेबल पार्ट आता है या ड्यू पार्ट आता है तो उस केस में हम क्या बोलेंगे, वो लाइबिलिटी का पार्ट है। अब वो शॉर्ट टर्म भी हो सकती है, लॉन्ग टर्म भी हो सकती है, तो यार लॉन्ग टर्म है। बोरोइंग को देखिए आपको दो पार्ट में क्लासीफाई करना है, सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड। जैसे कंपनी जो डेबेंचर इशू करती है तो उस पर कुछ सिक्योरिटी गिरवी रखती है, ठीक है, कुछ न, कुछ एसेट्स गिरवी रखती है, सिक्योरिटी बोल रहा हूँ, तो कुछ एसेट्स गिरवी रख सकती है तो वो सिक्योर्ड हो गए। बैंक से लोन लेते हैं तो बैंक भी क्या आता है, माँगता है, कुछ ना कुछ सिक्योरिटी माँगता है, तो जनरली वो सिक्योर्ड के फॉर्म में आ गए। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप जैसे रिलेटेड पार्टी से कुछ लोन ले रहे हो या बोरोइंग कर रहे हो तो वो सिक्योर्ड हो, अनसिक्योर्ड भी हो सकती है क्योंकि आपने कुछ भी चीज़ गिरवी नहीं रखी। फिर आपको बोल रखा है if a part of long term borrowing is repayable within twelve month from the date of balance sheet, तो उसको किस में दिखाते हैं, करंट लाइबिलिटी में दिखाते हैं, अदर में। जैसे आपने वो देखा होगा current maturity of long term debt, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि डिबेंचर्स थे, ठीक है, वन लाख रुपीज़ के थे, उसकी मैच्योरिटी क्या है, फाइव ईयर की है, लेकिन आप इंस्टॉलमेंट में, कंपनी क्या करती है, इंस्टॉलमेंट में पब्लिक को पे कर देती है, तो वन लाख डिवाइड बाय मान के चलो फाइव ईयर, क्योंकि उसकी मैच्योरिटी क्या हो रही है, पाँच साल बाद हो रही है, लेकिन कंपनी क्या करती है, हर साल इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करती है, तो डिवाइड बाय फाइव, तो इसका मतलब क्या, ट्वेंटी थाउजेंड मैच्योर होने वाले हैं। तो आपको पता है कि देखिए अगर आपने Balance Sheet बनाई तो ईयर एंड पे तो ट्वेंटी पे कर दिए होंगे, वन लाख का ट्वेंटी, ट्वेंटी पे हो गए होंगे, तो आप एटी दिखाओगे। पर आपको पता है कि एटी में से ट्वेंटी जो है वो अगले साल पे होने वाले होंगे, कब, थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो तब तक आप क्या करोगे, उसको अदर करंट लाइबिलिटी में दिखा दोगे। तो current maturity of long term debt generally जो होते हैं वो किस में दिखाते हैं हम, अदर करंट लाइबिलिटीज़ में दिखाते हैं। तो इस तरीके से याद रखना जरूर। डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज़ आपको दे रखी है। अब डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज़ में डेफर्ड टैक्स का मतलब क्या है, अब डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी नेट का मतलब क्या है, आपको पता है कि डेफर्ड टैक्स एसेट भी होती है। अगर डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी मान लो वन लाख है और डेफर्ड टैक्स एसेट्स सिक्सटी है, तो वन लाख में से सिक्सटी गए, तो आपको नेट दिखाना है। पहले क्या करते थे, अलग अलग दिखाते थे, अब आपको क्या करना है, नेट। पहले क्या करते थे, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी और डेफर्ड टैक्स एसेट अलग, लेकिन अब हम क्या बोल रहे हैं कि नेट, या तो डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी आएगी या डेफर्ड टैक्स एसेट आएगी। अगर डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी की बात करें तो लाइबिलिटी ज़्यादा है और एसेट कम है, और डेफर्ड टैक्स एसेट की बात करें तो डेफर्ड टैक्स एसेट ज़्यादा है और लाइबिलिटी क्या है, कम। अब डेफर्ड टैक्स का मतलब क्या होता है, देखिए आपका एक क्या होता है, बुक प्रॉफिट होता है और एक आपका टैक्स प्रॉफिट होता है। जो बुक, बुक प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, मतलब जो अकाउंटिंग इनकम की बात कर रहा हूँ, उस पर जो टैक्स निकला, और जो मैंने टैक्सेबल प्रॉफिट बोला उस पर जो टैक्स निकला, जो टैक्स के अकॉर्डिंग है, टैक्सेबल इनकम निकली उस पर जो टैक्स निकला, उसके बीच में जो भी डिफरेंस का पार्ट है उसे बोलते हैं डेफर्ड टैक्स। तो टैक्सेबल इनकम किसके हिसाब से निकलता है, टैक्स लॉ के अकॉर्डिंग बोल रहा है, ठीक है, इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग बोल दीजिए। जबकि अकाउंटिंग इनकम जो भी होती है, जो भी आपने अकाउंटिंग सिस्टम फॉलो करा है उसके अकॉर्डिंग, जैसे मैंने अभी आपको प्रीलिमिनरी एक्सपेंस बोला कि उसी साल राइट ऑफ हो जाता है, तो वो किसके अकाउंटिंग के हिसाब से, लेकिन टैक्स में आप क्या बोलोगे उसको, वन फिफ्थ आप राइट ऑफ करते हो। तो अगर आपने कोई प्रीलिमिनरी एक्सपेंस वन लाख ले लिया अकाउंटिंग के हिसाब से, तो आपका तो प्रॉफिट कम दिख गया, जबकि आपको क्या करना था, वन फिफ्टी लेना था। तो आपने कितने एक्सपेंस अलाउ कर दिया उस साल, वन लाख, जबकि आपका वन लाख अपन वन फिफ्थ आपको ट्वेंटी थाउजेंड ही अलाउ करना था, तो एटी थाउजेंड इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग डिसअलाउड है।
क्या है, डिसअलाउड है। तो यहाँ पे तब तक हमें क्या बोलेंगे, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी का पार्ट दिखा सकते हो। ये बोल रहा है at present generally provision for tax is calculated on the basis of taxable income but it can be calculated on the basis of accounting income. इसलिए तब तक आपका क्या होता है, डिफरेंस का पार्ट आ जाता है। When accounting income is greater than taxable income then deferred tax liability exist. क्योंकि देखो अगर आप जो इनकम यानी प्रॉफिट की बात कर रहे हो, बुक प्रॉफिट और टैक्स प्रॉफिट, उसका डिफरेंस लोगे और उसका जो टैक्स निकालोगे, उसका जो टैक्स निकालोगे तो डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी, क्योंकि टैक्स किसके हिसाब से आएगा, टैक्स लॉ के हिसाब से। तो आपने जो टैक्सेबल इनकम का पार्ट कम ज़्यादा दिखाया है तो उससे डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी एसेट आ सकती है। तो अगर अकाउंटिंग इनकम आपकी ज़्यादा है और टैक्सेबल इनकम क्या है, कम है, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे कि हमने ये पार्ट ज़्यादा दिखाया हुआ है, ठीक, तो हमारी डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी अराइज हो जाएगी, ठीक। वैसे अगर उल्टा पार्ट है, इसका मतलब टैक्सेबल इनकम ज़्यादा है और अकाउंटिंग इनकम कम है, तो डेफर्ड टैक्स क्या बोलते हैं, डेफर्ड टैक्स एसेट का पार्ट अराइज हो जाता है। अब आपको अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ दे रखी है जो मैंने आपको बताया, तो अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ का मतलब क्या, जो ऊपर आपने देखी जितनी भी, ठीक है, या लॉन्ग टर्म प्रोविजन छोड़ो और इसके अलावा फर्स्ट और सेकंड पार्ट यानी लॉन्ग टर्म बोरिंग वाला पार्ट और डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी वाला पार्ट छोड़ो, उसके अलावा सारे part other long term liabilities में आता है। अब देखिए ज़्यादातर आपको देखने को नहीं मिलती है, लेकिन कभी-कभी क्या देखने को मिल जाएगी कि जो ट्रेड पेबल है, मतलब जो क्रेडिटर है जिनसे आपने गुड्स खरीदा है, वो अगर बारह महीने बाद आप उनको पे कर रहे हो, यानी उन्होंने आपको टाइम दिया है फिफ्टीन मंथ का, फोर्टीन मंथ का, कि आप आराम से अपने ड्यू पे कर सकते हो, तो वो आपकी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी बन जाएगी, ठीक है। मतलब वो आपके नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ में आ जाएगी। अदर्स में इसी तरीके से बोल दिया कि ऐसा पार्ट जिसमें आप क्या कर रहे हो, जो मैच्योरिटी है यानी पे करने का अमाउंट है वो पंद्रह महीने, अठारह महीने, बीस महीने, कहने का मतलब बारह महीने बाद पे कर रहे हो। अब long term provision, long term provision का मतलब क्या हुआ, जो आप एम्प्लॉय के बेनिफिट के लिए प्रोविजन बनाते हो, या प्रोविजन आप किसी पर्टिकुलर अलग पर्पज़ के लिए भी बना सकते हो, लेकिन वो बारह महीने से ज़्यादा के लिए, यानी जो सेटलमेंट हो रहा है उसका क्लेम वो क्या हो रहा है, बारह महीने बाद हो रहा है। जैसे देखिए मैं आपको बोल सकता हूँ कि आपने पीएफ का अकाउंट क्रिएट करा प्रोविडेंट फंड का, तो उसका पता है कि आपको जो एम्प्लॉय की अगर एम्प्लॉय रिटायर भी होगा तो क्या होगा, एक साल बाद ही जनरली रिटायर होगा, ये मान के चलिए, क्योंकि पीएफ का पार्ट जो बना रहे हो वो लॉन्ग टर्म के लिए बनता है। तो हम लॉन्ग टर्म प्रोविजन की बात कर रहे हैं तो क्या होगा, प्रोविजन फॉर पीएफ हो गया, प्रोविजन फॉर ग्रेचुटी हो गया जो आपने टैक्स में देखा होगा, तो प्रोविजन फॉर ग्रेचुटी का पार्ट भी आपका आ गया। इस तरीके से अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए प्रोविजन बना रहे हो तो बोल रहा है all the provisions are classified as long term provision against which the claim is to be settled after twelve month from the date of balance sheet. Balance sheet की डेट से बारह महीने बाद उसका क्लेम सेटल हो रहा है। तो जो आपने जैसे ग्रेचुटी का पार्ट बनाया तो आपको पता है कि जैसे एम्प्लॉय बीस साल बाद रिटायर हो रहा है तो जो भी ग्रेचुटी का प्रोविजन जमा हुआ, तो जो भी ग्रेचुटी का अमाउंट पे करोगे वो किससे राइट ऑफ कर लोगे आप, प्रोविजन के थ्रू राइट ऑफ कर लोगे। जैसे देखिए आप शॉर्ट टर्म प्रोविजन बनाते हो बैड डेट्स का, आपको पता है कि बैड डेट्स के लिए आप प्रोविजन बनाते हो, कि पैसे डूब जाएंगे, आपको अंदाज़ा है एस्टिमेटेड, तो आप प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बनाते हो। जब भी एक्चुअल में बैड डेट्स अराइज होते हैं तो आप उसको पीएनएल से चार्ज नहीं करते, आप क्या करते हो, बैड डेट्स टू प्रोविजन करते हो। तो वैसे अगर ग्रेचुटी पे कर दोगे तो आपको पता है कि ग्रेचुटी आप ग्रेचुटी अकाउंट डेबिट करोगे, लेकिन अगर आपने प्रोविजन फॉर ग्रेचुटी बनाई हुई है तो आप पीएनएल में नहीं डालोगे, आप किस में डालोगे, प्रोविजन फॉर ग्रेचुटी में डालोगे, ठीक। तो आप provision for gratuity account debit to gratuity करोगे, पर वो कब करोगे, सेटलमेंट कब हो रहा है, बारह महीने बाद। अगर बारह महीने के अंदर हो रहा है, जो कि जनरली किसके केस में होता है, provision for tax, provision for doubtful debts, ये सारे किस में आएंगे, शॉर्ट टर्म प्रोविजन में। प्रपोज्ड डिविडेंड, ये सब किसके अंदर आएंगे, शॉर्ट टर्म प्रोविजन में, क्योंकि उनका सेटलमेंट जो हो रहा है वो बारह महीने के अंदर हो रहा है, जबकि इनका क्या हो रहा है, बारह महीने बाद। फिर आपको दे रखा है प्रोविजन फॉर वारंटीज़, जैसे आपने दो साल की वारंटी दे दी, तीन साल की वारंटी दे दी, तो वो बारह महीने से ज़्यादा के पार्ट की है, तो सेटलमेंट हो रहा है वो बारह महीने बाद हो रहा है, तो वो इसमें आ गया। अब आपका करंट लाइबिलिटी बोल रखा है, तो आपको मैंने करंट लाइबिलिटी का मतलब बताया था। आप नॉर्मल टर्म में क्या बोलते हो कि वही ऐसी लाइबिलिटी जो बारह महीने के अंदर पे हो जाए, जिसका जो भी अमाउंट है ड्यू भी, जो भी ड्यू अमाउंट है वो सेटल क्या हो जाए, बारह महीने के अंदर हो जाए। अब इसके अंदर करंट लाइबिलिटीज़ में जब हमने बताया तो शॉर्ट टर्म बोरोइंग बताया, ट्रेड पेबल बताया, अदर करंट लाइबिलिटी बताया, और फोर्थ क्या था आपका शॉर्ट टर्म प्रोविजन। हाँ, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। अगर भूल भी जाओ तो आप नॉन करंट लाइबिलिटी के थ्रू याद रख लेना, ठीक। तो देखो शॉर्ट टर्म बोरोइंग है, उसमें आपको पता है कि आपने लॉन्ग टर्म बोरोइंग में जैसे पार्ट दिया वैसे ही उसका शॉर्ट पार्ट बोल सकते हो। जैसे वहाँ पे बॉन्ड डिबेंचर बोलते थे और वहाँ पे लोन टर्म लोन बोल रहे थे बैंक से रिलेटेड। यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, लोन रीपेबल ऑन डिमांड, क्योंकि टर्म लोन जो होता है वो किसी पर्टिकुलर पीरियड के लिए होता है। जैसे पाँच साल का लोन लिया, छः साल का लोन लिया, तीन साल का लोन लिया, ऐसे हो गया, तो आपको पता है कि वो एक साल से ज़्यादा। जबकि लोन रीपेबल ऑन डिमांड का मतलब क्या हुआ कि जिससे भी हमने लोन लिया अगर वो पार्टी जब भी मांगेगी हमें देना पड़ेगा, ऐसा हो गया ना। तो जब भी मांगेगी ऐसा नहीं, एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए होता है लेकिन हमें देना पड़ता है। जैसे देखिए अगर मैंने बैंक ओवरड्राफ्ट का पार्ट बोला तो मैंने बैंक से पैसा निकाल लिया, ठीक है, एक मुझे लिमिट मिली हुई है। अब बैंक उस पर क्या चार्ज करेगा, अगर मैं पे नहीं करता तो इंटरेस्ट चार्ज करेगा, तो मुझे पे करना ही पड़ेगा। तो लोन रीपेबल ऑन डिमांड का मतलब क्या हुआ, जैसे बैंक से तो कैश क्रेडिट दी हुई है, ओवरड्राफ्ट। जैसे आप क्रेडिट कार्ड की बात करते हो तो आपको पता है कि क्रेडिट कार्ड आप लेते हो तो उसका आप यूज़ कर लेते हो, उसके बाद किसी बैंक ने तीस दिन की लिमिट, किसी ने पैंतालीस दिन की, तो वो इंटरेस्ट चार्ज नहीं करती, आप तब तक पेमेंट कर दो। लेकिन अगर आपने उस डेट तक पेमेंट नहीं करा, उसके बाद से क्या करेगी, वो इंटरेस्ट चार्ज करना चालू कर देती है और वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। तो जनरली उसे हम क्या बोलेंगे, लोन रीपेबल ऑन डिमांड। आपको क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। इसी तरीके से आप किसी पार्टी से ले रहे हो और उस पार्टी ने जैसे बोला कि जब भी मैं मांगूंगा आपको देना पड़ेगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जब भी वो सामने वाला मांगेगा आपको लोन देना पड़ेगा। वैसे ही डिपॉजिट्स का पार्ट आ गया जो शॉर्ट टर्म से रिलेटेड है, जो कि आपने पब्लिक में इशू कर दिए छः महीने के लिए, आठ महीने के लिए, तो इसमें आ सकते हैं। अदर लोन्स एंड एडवांसेस जो आपने लिए हैं, ठीक है, क्योंकि हम लाइबिलिटीज़ की बात कर रहे हैं।
ठीक, फिर आपके ट्रेड पेबल्स की बात कर रहा है। ट्रेड पेबल्स का मतलब क्या हो गया, वही जो मैंने आपको बताया कि जब भी आप क्या करते हो गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करते हो तो जो भी ड्यू अमाउंट है वो आप बारह महीने के अंदर पे कर देते हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, trade payables. Creditors and BP इसमें जनरली आ जाते हैं। फिर आपका अदर करंट लाइबिलिटीज़ का पार्ट दे रखा है। अदर करंट लाइबिलिटीज़ में क्या क्या दे रखे हैं वो देख लेना। ये बोल रहा है current maturity of long term debt, जो मैंने आपको बताया कि जैसे ही आपको मैं बोलता हूँ कि बैंक से अगर आप लोन लेते हो या डेबेंचर इशू करते हो, और आपको मैंने ये भी बताया कि जैसे वन लाख का था आपका डेबेंचर का पार्ट, उसकी मैच्योरिटी तो फाइव ईयर की है, लेकिन आप इंस्टॉलमेंट में, आप एक कंपनी हो, आपको जो पे करना है पब्लिक को तो आपको इंस्टॉलमेंट में पे करना है। अगर मैं इक्वल इंस्टॉलमेंट की बात कर रहा हूँ, मैं सिंपल रख रहा हूँ, तो उस केस में मैं क्या बोलूँगा, वन लाख अपॉन फाइव, तो आपने पहले साल के एंड में ट्वेंटी थाउजेंड पे कर दिए, ठीक है। लेकिन आपको बताया कि पहले साल के एंड में Balance Sheet में अब आपको कितने दिखाने पड़ेंगे, एटी थाउजेंड दिखाने पड़ेंगे। तो एटी में से आपको पता है कि ट्वेंटी थाउजेंड आप अदर करंट लाइबिलिटी में दिखा दोगे, जिसे आप क्या बोलोगे, current maturity of long term debt, क्योंकि वो अगले साल के एंड तक इकतीस मार्च तक पे हो जाएंगे, मतलब बारह महीने के अंदर वो पे हो जाएंगे। तो इसलिए आप क्या बोलोगे, current maturity of long term debt. फिर आपको बोल रहा है interest accrued but not due on borrowing. देखो ये तो आपके नॉर्मल पार्ट है जो कि आपने क्या है इलेवंथ वाले जब भी आपने एडजस्टमेंट वाला चैप्टर पढ़ा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट विद एडजस्टमेंट, तो जनरली आपने ये पढ़े होंगे जितने भी हैं, interest accrued but not due, interest accrued and due on borrowing, ठीक। तो आपने जो लोन लिया उस पर इंटरेस्ट अक्रू हो गया लेकिन ड्यू नहीं हुआ। और इसका स्पेसिफिक एग्जाम्पल आप ऐसे भी देख सकते हो कि जैसे आपने डेबेंचर इशू करे उस पर जो इंटरेस्ट का पार्ट है, यानी हाफ ईयरली मान लो कि आप इंस्टॉलमेंट पे करते हो, तो उस पर जो इंटरेस्ट का पार्ट मान के चलो कि तीस जून और दिसंबर को होता है, तीस जून और इकतीस दिसंबर को, छः छः महीने का, जबकि अकाउंटिंग कब क्लोज होती है, इकतीस मार्च को होती है। अब देखिए आपको पता है कि जो इंटरेस्ट है तीस जून को बोल रहे हैं हम, तो छः महीने का, तो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, लेकिन इकतीस मार्च पहले ही आ गई। अब ड्यू कब हो रहा है, तीस जून को, लेकिन अक्रू कब हो रहा है, अगर इकतीस मार्च को आप Balance Sheet बना रहे हो तो अक्रू हो गया, अराइज हो गया, कितने, तीन महीने का, जनवरी फरवरी मार्च, लेकिन जो अप्रैल मई जून का वो तो बाद में ही होगा। तो आपको पता है कि interest accrued but not due, तो ये तीन महीने का अक्रू हो गया है, लेकिन ड्यू कब होगा, इस छः महीने के साथ। जनवरी फरवरी मार्च का अक्रू हो गया लेकिन ड्यू नहीं हुआ। वैसे अक्रूड एंड ड्यू का मतलब क्या है, आपको पता है कि सितंबर और मार्च में इंटरेस्ट का पार्ट आता है, तो उस केस में तीस सितंबर का अक्रू और ड्यू भी हो गया और पे भी हो गया, तो वो तो आउटस्टैंडिंग जाएगा ही नहीं, वो तो आउटस्टैंडिंग जाएगा ही नहीं। लेकिन अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, इकतीस मार्च पार्ट आ गया, लेकिन आपने पे नहीं करा, तो वो छः महीने का इंटरेस्ट आप क्या बोलोगे, इंटरेस्ट अक्रू हो गया और ड्यू भी हो गया, लेकिन अभी तक पे नहीं करा, ठीक। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, आपको इनकम एडवांस में मिली है। अनपेड डिविडेंड का पार्ट दे दिया इसने, ठीक।
और ये अनपेड डिविडेंड जनरली आपने चैप्टर पढ़ा होगा, अगर बी कॉम फर्स्ट ईयर में हमारा चलता है डिस्पोजल ऑफ प्रॉफिट का पार्ट, तो उसमें जनरली अनपेड डिविडेंड का पार्ट आता है, प्रॉपर एंट्रीज आती है जिसके थ्रू अनपेड डिविडेंड अकाउंट खुल जाता है। लेकिन अगर अनपेड डिविडेंड का पार्ट आप सोचो तो क्या सोचोगे, आपने शेयर होल्डर को डिविडेंड भेजा, लेकिन ये मान के चलो कि अकाउंट वकाउंट की कुछ गलती थी, या मान के चलो कि क्या पता उसका अकाउंट पर्टिकुलर क्लोज हो गया, तो वो डिविडेंड वापस से लौट के आ गया। ये मान के चलो पार्टी का पता नहीं चल पाया इन्वेस्टर का, तो वो डिविडेंड वापस से लौट के आ गया, तो कंपनी की लाइबिलिटी बनी रहेगी। और आपको पता है कि वो सेवन ईयर तक कंपनी को एक फंड में डालना पड़ता है, जो मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, investor and education protection fund generally होता है, उसमें डालना पड़ता है, तो तब तक कंपनी की क्या रहती है, लाइबिलिटी रहती है। तो ये करंट लाइबिलिटी के पार्ट में आ गया, क्योंकि जब भी शेयर होल्डर आएगा तो ये डिविडेंड का पार्ट देना पड़ेगा। Amount in excess of application money received for allotment of security and due for refund and interest accrued thereon. वही जब एक्स्ट्रा क्या हो जाती है, हम बोलते हैं ना ओवर सब्सक्रिप्शन का पार्ट आ जाता है, तो उस केस में जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी आती है जो कि रिफंड के लिए बची हुई है, रिफंड के लिए पड़ी है, हमें रिफंड देना है क्योंकि हमने उसे उतने शेयर, शेयर अलॉट ही नहीं करे, तो जो एक्सेस पार्ट है उसका हमें रिफंड देना है, उस रिफंड पे जो इंटरेस्ट अराइज हुआ वो देना है हमें। Unpaid mature deposits and interest accrued thereon, debentures mature to pay but not paid and interest accrued thereon. वो करंट मैच्योरिटी की बात कर रहा है कि करंट मैच्योरिटी हो गई, अब वो करंट मैच्योरिटी तो लाइबिलिटी है ही, लेकिन अब देखो उस पर जो इंटरेस्ट अक्रू हुआ, क्यों? क्योंकि करंट मैच्योरिटी डेबेंचर वाले पार्ट को आपने अभी तक पे ही नहीं करा। आप एक तरीके से बहुत ज़्यादा उसका सामना कर रहे हो, सो क्या बोलते हैं, इंसॉल्वेंसी का सामना कर रहे हो, तो आप करंट मैच्योरिटी वाले डेट को भी नहीं पे कर पा रहे हो, तो वो तो आपकी लाइबिलिटी है ही, उस पर जो इंटरेस्ट अक्रू हुआ वो भी आपकी लाइबिलिटी हो गई। अदर में क्या हो गया, outstanding expenses, calls in advance ये रखना, and interest thereon, unclaimed dividend ये याद रख लेना, unclaimed unpaid, provident fund etcetera. ये सारा पार्ट जो आएगा वो किस में आएगा आपका, अदर करंट लाइबिलिटी में आ जाएगा। अब आपका लास्ट क्या था, शॉर्ट टर्म प्रोविजन इससे रिलेटेड, फिर अपना एसेट्स का पार्ट बचा है, एसेट्स में दस पंद्रह मिनट लग जाएंगे तो आपका सारा पार्ट खत्म। शॉर्ट टर्म प्रोविजन में देखो क्या बोल रहा हूँ, all the provisions are classified as short term provision against which the claim is to arise within twelve month from the date of balance sheet. तो उसमें क्या बोल दिया, after twelve month long term में, और उसमें क्या बोल दिया, विद इन ट्वेल्व मंथ जो भी क्लेम है वो अराइज हो चुका हो। तो अब देखिए प्रोविजन फॉर एम्प्लॉय बेनिफिट से रिलेटेड आप पार्ट देखोगे तो जो भी आपने, मैंने जैसे provision for gratuity, provision for pension fund बोला, ठीक है, या प्रोविजन फॉर पीएफ बोला, तो वो जो भी बना वो लॉन्ग टर्म के लिए बना। तो अगर उसको आप बारह महीने के अंदर सेटल कर देती है कंपनी या बारह महीने के अंदर पे करना पड़ता है तो वो शॉर्ट टर्म हो गया। लेकिन ज़्यादातर आपको यही दिखते हैं provision for tax, propose dividend, provision for doubtful debts, generally ये आपको दिखते हैं शॉर्ट टर्म प्रोविजन से रिलेटेड, और पर्टिकुलर ज़्यादा आपको कोई देखने को नहीं मिलता। अब एक्सप्लेनेशन ऑफ असेट का पार्ट है, इसमें आपका क्या आ गया, दो पार्ट, नॉन करंट और करंट। नॉन करंट में मैंने आपको क्या बताया था, पांच हेडिंग आती है, एक तो फिक्स असेट आती है, ठीक है, एक आपकी नॉन करंट इन्वेस्टमेंट आता है, फिर आपका डेफर्ड टैक्स एसेट्स, या हम बोल सकते हैं जिसको आप क्या बोल रहे थे, डेफर्ड टैक्स एसेट्स नेट बोलते हैं, फिर आता है long term loans and advances का पार्ट और लास्ट में आपका आता है अदर नॉन करंट एसेट्स से रिलेटेड। अब देखिए फिक्स रेट में हमने चार देखे, tangible, intangible, capital work in progress. अब देखिए मेरे को कैसे आ रहा था, टेंजिबल से related capital work in progress और इंटेंजिबल से related intangible assets under development. अब आपको बताया कि फिक्स रेट क्या होती है, जो आपको बताया कि बिजनेस में लॉन्ग टर्म के लिए काम आती है, रीसेल पर्पज के लिए नहीं होती। तो ये बोला the asset which are intend to hold for regular use in the business not for sale are called fix asset. Tangible asset का मतलब क्या है, जिसको आप देख सकते हो फिजिकली, आप क्या कर सकते हो, जिसको छू सकते हो, तो फिजिकली देख सकते हो, छू सकते हो, वो टेंजिबल में आ जाएगी, जिसमें land, building, plant, furniture, vehicle, office equipment, ये सारे पार्ट आ जाएंगे। कंप्यूटर, जो भी मशीनरीज हैं वो सारे पार्ट इसमें आ जाएंगे। टेंजिबल में पता चल गया। अब देखिए इंटेंजिबल में क्या बोल रहा है, जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता, जिसको देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। तो इसमें क्या क्या है, जनरली आपको दो तीन तो पता ही रहता है, goodwill, patent, trademark, computer software, licence, franchisee, copyright, ये सारे के सारे किसमें आते हैं, इंटेंजिबल एसेट में आ जाते हैं। देखिए जनरली तो मैं क्या करता हूँ, इसको कैसे याद रखता हूँ, राइट टू यूज़। मेरे को यही ध्यान रहता है कि जब भी इंटेंजिबल एसेट की बात करते हैं तो आपको क्या मिला है, उस पर्टिकुलर एसेट को यूज़ करने का राइट मिला है, ठीक। तो जैसे आपको गुडविल बोल दिया तो आपको पता है कि अगर आपने किसी का बिजनेस खरीदा तो बिजनेस को यूज़ करने का, यानी बिजनेस को आप आराम से यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है कि आपने सामने वाले का बिजनेस खरीदा, ज़्यादा वैल्यू दी, तो परचेज गुडविल की एंट्री कर रहे हो तो गुडविल का पार्ट आ गया। ब्रांड ट्रेडमार्क, तो आपने कोई ब्रांड ट्रेडमार्क एक तरीके से क्या कर रखा है, रजिस्टर्ड कर रखा है, ठीक। तो उसके लिए जो भी आपने अमाउंट दिया शुरू शुरू में रजिस्ट्रेशन के लिए, वो बोल सकता हूँ, तो राइट टू यूज़ का पार्ट है। या सामने वाले ने किसी ने वो ब्रांड या ट्रेडमार्क क्या कर दिया, खरीद लिया। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का पार्ट आ गया। Mastheads and publishing titles का पार्ट आ गया। अब देखो मस्ट हेड्स का मतलब क्या होता है, वही यहाँ पे देखा नेम ऑफ ए न्यूज़पेपर और magazine published on a top of the front page, इसको मस्ट हेड बोला जाता है। जैसे अगर मैंने आपको बोल दिया कि कोई भी अखबार का नाम है टाइम्स ऑफ इंडिया, तो टाइम्स ऑफ इंडिया जो पब्लिश हुआ फ्रंट पेज पे टॉप पे, वो क्या कहलाएगा, मस्ट हेड कहलाएगा। या पब्लिशिंग टाइटल्स हो गया। माइनिंग राइट का पार्ट इसमें दे दिया, ठीक, जो भी माइनिंग के राइट हैं। Copyright, patent, intellectual property right, service and operating right, तो राइट की बात कर रहा है। Recipes, formula, models, design and prototype, licence and franchisee, ये सारा पार्ट इसमें आ गया। और अगर मैं बोलूँ तो ज़्यादातर यही रहते हैं, इससे ज़्यादा हो क्या सकते हैं, इससे ज़्यादा ध्यान में भी नहीं आते हैं। अगर आप देखोगे तो पर्टिकुलर यही पार्ट सारे के सारे कवर कर रखे हैं। अब कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस में देखोगे तो मैंने आपको क्या बताया, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में चल रही है, या जो भी प्लांट इक्विपमेंट मशीनरीज आप बनाने की कर रहे हो फैक्ट्री में, आपको पता है कि वो प्लांट मशीनरीज का क्या है, आपने परचेज नहीं करी, वो बन रही है। तो इकतीस मार्च की डेट आ गई और Balance Sheet की एंड डेट आ गई, तब तक वो अभी तक वर्क इन प्रोग्रेस में अभी तक काम चल रहा है। तो ये बोल रहा है fix tangible assets which are under construction such as building, plant and equipment etcetera. Intangible asset under development, तो वही जैसे देखिए आपको मैंने बोला कि पेटेंट, इससे रिलेटेड टाइम टाइम लगता है बहुत ज़्यादा, पेटेंट ट्रेडमार्क अगर मैं बोल सकता हूँ, तो अभी भी वो प्रोग्रेस में और आपकी कितनी कॉस्ट इंकर हो चुकी है, तब तक वो क्या कहलाएगी, इंटेंजिबल एसेट्स अंडर डेवलपमेंट का पार्ट कहलाएगी।
फिर आपको दे रखा है नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। अब देखिए नॉन करंट इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या हो गया, आपको पता है कि आप बिजनेस का अमाउंट बिजनेस के बाहर लगा रहे हो और उसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हो। नॉर्मली क्या हो गया, एक साल से ज़्यादा के लिए, तो वो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट आएंगे। अब आपको पता है कि इसमें जनरली दो टाइप के होते हैं, एक तो ट्रेड इन्वेस्टमेंट में होते हैं और एक नॉन ट्रेड बोल सकते हो या अदर इन्वेस्टमेंट बोल सकते हो। तो यहाँ पे ट्रेड इन्वेस्टमेंट में क्या बोल दिया, investment made by company in share और debenture of other company for the purpose to promote its trade and business are called trade investment. याद रखना कि नॉर्मल कंपनी शेयर डिबेंचर खरीदती है तो वो नॉन ट्रेड ही हो सकते हैं, क्योंकि उस केस में क्या करती है, वो अपने ट्रेड को प्रमोट नहीं कर रही है बिजनेस को, वो नॉर्मल क्या कर रही है, एक तरीके से बेनिफिट उठाना चाहती है मार्केट के फ्लक्चुएशन के थ्रू, या मार्केट में बहुत ज़्यादा उसको पता है कि फ्लक्चुएशन रहता है, तो अगर वो रिस्क की सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करेगी तो उसका फ़ायदा हो सकता है। तो जैसे उसने गवर्नमेंट बॉन्ड खरीद बॉन्ड खरीद लिए जो कि रिस्क फ्री हो सकते हैं, या किसी पर्टिकुलर प्राइवेट कंपनी के शेयर खरीद लिए, तो वो नॉन ट्रेड भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या बोल दिया, किसी अदर कंपनी के आप शेयर डिबेंचर खरीद रहे हो for the purpose to promote its trade and business, खुद के बिजनेस या ट्रेड को क्या करने के लिए, प्रमोट करने के लिए, तो वो ट्रेड इन्वेस्टमेंट आ जाएगा। Other investment, investment other than trade investment are called other investment. अब यहाँ पे ये बोल रखा है कि इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टीज आ जाएगा, इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा, investment in preference share, investment in government and trust security, bond and debenture, mutual fund, partnership firm, other non current investment आ जाएंगे। अब देखिए प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है, those land and buildings which are held for the purpose to earn rentals और price appropriation not for sale. अब देखिए यहाँ पे क्या बोल दिया, not for sale, ठीक। देखिए फिर इसमें क्या बोल रखा है, ये production and supply of goods and service and administrative work और sale during the normal business operation, क्योंकि अगर इससे रिलेटेड हो जाता तो ये तो गुड्स कहलाते हैं, और अगर आप इसकी बात कर रहे हो तो आपको पता है कि फिक्स असेट्स के केस में आप क्या कर रहे हो, जो भी प्रॉपर्टी या बिल्डिंग का यूज़ करते हो तो उसमें जनरली क्या होता है, जैसे फैक्ट्री बिल्डिंग हो गई तो उसमें क्या होता है, गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं, या आपको पता है कि बिल्डिंग दे रखी है ऑफिस जहाँ पे सर्विसेज या एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क हो रहा है, तो जनरली उस केस में बोल रहा है कि वो फिक्स असेट में आ जाएगा। या अगर हम बेचने की बात करेंगे गुड्स की तो वो किस में आ जाएगा, स्टॉक से रिलेटेड पार्ट में आएगा, इन्वेस्टमेंट में नहीं आएगा। तभी इसने बोल दिया land and building which are held for the purpose to earn rental और price appropriation not for sale, और ये भी देख लेना कि ये भी इससे लिंक की है, not for sale, production and supply of goods and service and administrative work और sale during the normal business operation, ये नहीं आएंगे जो आपको दे रखे हैं, ठीक। तो उसके अलावा सारा पार्ट क्या है, बिजनेस का पैसा अगर बिजनेस में ही लगा रहे हो और आपको पता है कि बिजनेस के लिए प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो वो फिक्स रेट का पार्ट है, लेकिन बाहर लगा रहे हो तो वो इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आ जाएगा। Investment in equity instrument, investment in preference share, government and trust security, तो इसका मतलब जितने भी आपकी सिक्योरिटीज़ का पार्ट आ गया, शेयर्स डिबेंचर्स का पार्ट आ गया वो आ गया, म्यूचुअल फंड आ गया, पार्टनरशिप फॉर्म आ गया, और इसके अलावा और कोई नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है वो देख सकते हो। अब ये बोल रहा है कि Investment carried at other than at cost should be separately stated specifying the basis for valuation thereof. अगर कॉस्ट के अलावा अदर टाइप से वैल्यू कर रहे हो तो उसका बेसिस बताना चाहिए कि किस हिसाब से इन्वेस्टमेंट को आपने वैल्यू किया है। Following shall be basis also be disclose, aggregate amount of quoted investment and market value thereof. तो देखिए एक तो कोटेड होते हैं और एक अनकोटेड होते हैं। कोटेड मतलब क्या हो गया, जो लिस्टेड यानी जो शेयर मार्केट में लिस्टेड है। तो ये बोल रहा है कि aggregate amount of listed investment and market value कितनी चल रही है उसकी। Aggregate amount of unquoted, unquoted का मतलब क्या, अनलिस्टेड, ठीक है। यहाँ हम बोल सकते हैं कि ज़रूरी नहीं कि वो शेयर मार्केट में लिस्टेड वाला इन्वेस्टमेंट हो, कोई और भी हो सकता है, जैसे इन्वेस्टमेंट इन प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, ठीक, इन्वेस्टमेंट पार्टनरशिप फर्म की बात कर रहे हैं, तो कोटेड थोड़ी होंगे। तो हम बोल सकते हैं कि एक तरीके से देखो कोटेड जनरली जो होते हैं ना लिस्टेड इन्वेस्टमेंट, वो नॉन ट्रेड भी हो सकते हैं, क्योंकि हम क्या करते थे पार्टनरशिप इसमें पढ़ते हैं तो क्या बोलते हैं income on non trade investment. तो मैं आपको क्या बताता हूँ, शेयर्स खरीदे, डेबेंचर खरीदे, तो वो जनरली क्या होता है, क्योंकि आपको पता है कि बिजनेस का पैसा बिजनेस के बाहर लगा रहे हो और वो ट्रेड या बिजनेस को प्रमोट करने के लिए वो नॉर्मली है, तो उस केस में हम क्या बोलते हैं, वो कोटेड इन्वेस्टमेंट है, लिस्टेड इन्वेस्टमेंट है, जिसे हम नॉन ट्रेड बोलते हैं, ठीक। तो कभी कभी ऐसा हो सकता है। फिर आपको बोल रहा है aggregate provision for diminution in value of investment. तो आपने, आपको पता है कि अगर इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएट बहुत ज़्यादा होते हैं और उसकी वैल्यू डाउन होती जाती है, तो उसके लिए आपने क्या प्रोविजन बनाया है। अब देखिए डेफर्ड टैक्स एसेट की बात कर रहा है, तो जब आपको मैंने बताया था कि एक तो आपका क्या होता है अकाउंटिंग का प्रॉफिट होता है यानी बुक प्रॉफिट, और एक टैक्स का प्रॉफिट होता है। अगर अकाउंटिंग प्रॉफिट टैक्सेबल इनकम से कम है तो उस पर जो टैक्स निकल के आ रहा है उसे हम क्या बोलेंगे, डेफर्ड टैक्स एसेट। तो जब भी अकाउंटिंग इनकम कम हो, या आप बोल सकते हो जब भी टैक्सेबल इनकम ज़्यादा हो और अकाउंटिंग इनकम क्या हो, कम हो, तो उसका जो डिफरेंस आएगा और उस पर जो टैक्स निकलेगा उसे डेफर्ड टैक्स एसेट बोलेंगे। For example to calculate accounting income provision for bad debt is subtracted, while to calculate taxable income provision for bad debt is not treated as expenses but actual bad debt is treated as expenses. As a result accounting income become less. क्योंकि आप खुद सोचिए कि आपने प्रोविजन फॉर बैड डेट्स को क्या करा, एक्सपेंस ट्रीट किया, लेकिन जैसे आप टैक्सेबल वाले पार्ट में आओगे तो जो आपने ट्रीट किया एक्सपेंसेस उसको आपको डिसअलाउ करना पड़ेगा और वापस से ऐड करना पड़ेगा, तो टैक्सेबल इनकम का पार्ट आपका ज़्यादा बन जाएगा और अकाउंटिंग का क्या बन जाएगा, कम बन जाएगा। तो उसे हम क्या बोलेंगे, डेफर्ड टैक्स एसेट का पार्ट, उस पर जो भी टैक्स निकलेगा याद रखना। अब आपको दे रखा है long term loans and advances. अब देखिए एसेट का पार्ट है तो इसका मतलब क्या हुआ, वही Balance Sheet की डेट से बारह महीने के बाद आपको पैसा मिलने की उम्मीद है, या आपने जनरली जो लोन या एडवांस दिया है तो आपको पता है कि उसकी मैच्योरिटी क्या हो रही है, बारह महीने बाद हो रही है। Those loan and advances which are not expected to recover within twelve month from the date of balance sheet. तो इसका मतलब क्या है कि जो आपको पैसा रिकवर होगा अमाउंट वो बारह महीने बाद रिकवर होगा। अब इसमें क्या बोल रखा है, these shall be classified as capital advances. अब आपको पता है कि जैसे आपने जनरली कैपिटल एडवांसेस की बात करते हैं तो फिक्स रेट खरीदने के लिए जो भी एडवांस दिया ठीक, ये बोल रहा है कि एडवांसेस आपने जो भी दिया है ये आपको कैश में रियलाइज नहीं होगा, लेकिन ये फिक्स रेंट में कन्वर्ट होगा। तो मान के चलो कि आपने कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करवा रहे थे, कोई भी आपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट यानी इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, तो उसके लिए आपने एडवांस दे दिया, तो आपको पता है कि वो बिल्डिंग बनने में दो साल का या तीन साल का टाइम लग जाएगा। क्या लग जाएगा? दो साल या तीन साल का टाइम लग जाएगा। तो आपने तब तक जो एडवांस का पार्ट दे दिया वन लाख टू लाख थ्री लाख, तो ये बोला advance given for purchase of fix asset are called capital advance, these advances are not realise in cash, अब नहीं होगा, लेकिन but converted into fix asset, वो फिक्स एसेट में कन्वर्ट हो जाएगा। So these are classified as long term loans and advances. Security deposit generally आपको पता है कि आप जैसे देखो लैंडलाइन का कनेक्शन लेते हो तो टेलीफोन के कनेक्शन के लिए आपको क्या करना पड़ता है, सिक्योरिटी के जमा कराना पड़ता है। इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट है या पोस्ट पेड कनेक्शन भी लेते हैं हम, चाहे मैं लैंडलाइन की जैसे बात कर रहा हूँ ना, तो वैसे ही आप क्या कर रहे हो कि बी एस एन एल का कनेक्शन ले रहे हो, एयरटेल का कनेक्शन ले रहे हो पोस्ट पेड का, तो उसमें आपको सिक्योरिटी के जमा करने पड़ते हैं। अब देखिए वो सिक्योरिटी के पैसे कब आपको मिलते हैं, जैसे ही वो कनेक्शन आप हटवा देते हो या इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट हटवा देते हो, अपना बिजनेस बंद कर रहे हो, तो सब कुछ आप बेच रहे हो, तो आपको पता है कि पर्टिकुलर वो कनेक्शन भी क्या कर दोगे आप, बंद कर दोगे, या बंद नहीं करोगे तो सामने वाले के पास चलता रहेगा, लेकिन आप अपना पार्ट तो हटा दोगे सारा का सारा। तो जो भी सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको मिला वो बारह महीने बाद मिलेगा। तो बोल रहा है amount of security deposit given for a period of more than twelve month from the date of balance sheet fall in this head, ये आ गया। फिर आपको दे दिया other loans and advances specified nature के, तो वो आ सकते हैं। अब देखिए ये सारा का सारा पार्ट अपना long term loans and advances वाले पार्ट में था। अदर नॉन करंट में क्या आ गया, जैसे अपन ने ट्रेड पेबल देखा था वो अदर नॉन करंट लाइबिलिटी था, वैसे यहाँ पे क्या बोल दिया लॉन्ग टर्म ट्रेड रिसीवेबल। मैं किसकी बात कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म ट्रेड पेबल की बात कर रहा हूँ, यहाँ रखना बारह महीने से ज़्यादा वाले। तो वैसे यहाँ पे क्या बोल रहा है, आपको जो पैसा मिला मैच्योरिटी पे उसको बारह महीने से ज़्यादा हो गए। फिर आपको अदर्स दे रखा है, फिर आपको बोल दिया long term trade receivable shall be sub classified as secured, unsecured, doubtful, secured considered good, unsecured considered good, doubtful, ऐसे करेंगे। फिर आपको बोल रहा है allowance for bad and doubtful loans and advance shall be disclose under the relevant head separately. अब यहाँ पे क्या बोल दिया कि जो भी bad and doubtful loans and advances है उसके लिए जो भी अलाउंस बनाया गया उसको अलग से डिस्क्लोज करना पड़ेगा। मतलब जैसे प्रोविजन बनाते हो तो provision for bad and doubtful debts, तो उसको आपको अलग से दिखाना पड़ेगा। Amount due by directors and other officers for the company should be separately stated. जैसे कंपनी ने क्या करा है, डायरेक्टर्स को लोन दिया है, तो अमाउंट ड्यू बाय डायरेक्टर, हम बोल सकते हैं कंपनी ने लोन दिया है तो कंपनी को पैसे मिलेंगे, तो इसलिए एसेट है, तो बोल रहा है इसको अलग से स्पेसिफाई करना चाहिए। फिर आपका करंट असेट का पार्ट है। देखिए क्या है कि प्रैक्टिकल जो यूज़ करते हैं उनको और ज़्यादा डिटेल में पता रहता है, हमें तो क्या थियोरेटिकली पता रहता है क्योंकि हम प्रैक्टिकली लाइफ में हमने आज तक वर्क किया नहीं। अगर किया होता या किया भी है तो बहुत साल हो गए, भूल गए। तो जनरली जो प्रैक्टिकली ये काम कर रहे होंगे जैसे सीए या उनसे रिलेटेड ही आर्टिकल्स जो कि जनरली क्या करते हैं नेट भी क्लियर करते हैं, तो उनको ये बहुत ज़्यादा अच्छे ढंग से प्रॉपर आएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या करा होगा, प्रैक्टिकली पार्ट में इसको कवर किया होगा, तो उनको सारा पार्ट आ जाएगा। लेकिन देखिए इतना डिटेल पार्ट अपना आता ही नहीं है, फिर भी मुझे लगा कि आपको ये सारे पार्ट कवर कराने चाहिए, क्योंकि एक घंटे का पार्ट बनेगा लेकिन आपको सारे पार्ट कवर हो जाने चाहिए। अब फटाफट करंट असेट का पार्ट देख लेते हैं। देखिए करंट असेट में यही दे रखी है जो मैंने ऊपर मीनिंग बताई थी, तो आपको पता है जनरली जो बारह महीने के अंदर या नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए, या जो प्राइमरली किसके लिए, ट्रेड के पर्पज़ के लिए रखी गई हो। अब इसमें करंट इन्वेस्टमेंट बोल दिया, कह रहा है classified as current investment. Those investment which are held for purpose to convert in cash within twelve month from the date of purchase, जब से आपने खरीदे उसके बारह महीने के अंदर। अब देखिए वहाँ पे तो क्या था, बारह महीने से ज़्यादा, वो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है, ये करंट। अब सेम टू सेम सारे के सारे पार्ट दे रखे हैं, बस वो प्रॉपर्टी का पार्ट नहीं दे रखा, क्योंकि प्रॉपर्टी इसमें ज़्यादातर इन्वेस्ट करते हो तो वो लॉन्ग टर्म के लिए करते हो। यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट दे रखा है देखो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट, क्योंकि खरीद के बेच सकते हो, प्रेफरेंस शेयर, गवर्नमेंट और ट्रस्ट सिक्योरिटी, इन्वेस्टमेंट डेबेंचर और bond, investment in mutual fund, investment in partnership firm, other investment. अब आपको इन्वेंट्रीज दे रखी है। इन्वेंट्री याद रखना कि आपने जो बिजनेस में स्टॉक खरीदा हुआ, ये नहीं कि आप खरीदना चाहते हो, लाइकली टू बी परचेज, ऐसे भी आया था एक बार एग्जाम में कि inventory means inventory likely to be purchase, ऐसा नहीं है, इन्वेंट्री आपने खरीद ली होगी, ठीक है। तो इस केस में हम क्या बोल रहे हैं कि इन्वेंट्री में वो पार्ट आता है, लाइकली टू बी परचेज नहीं आता। आपको पता है कि अगर वो रास्ते में है तो गुड्स इन ट्रांजिट दिखा सकते हो क्योंकि रास्ते में है, लेकिन लाइकली टू बी परचेज का मतलब कि आप खरीदने वाले हो, खरीदा थोड़ी है, तो वो नहीं आएगा। लेकिन इन्वेंट्री में क्या आएगा, जो आप खरीद चुके हो वो आएगा, या रास्ते में, तो वो अलग से दिख जाएगा गुड्स इन ट्रांजिट। यहाँ पे बोल रहा है raw material, W I P, finish goods, इस तरीके से होता है। अगर आपका क्या बोल सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग का काम नहीं है, सीधा आप क्या करते हो फिनिश गुड्स खरीद के बेचते हो, तो यानी ट्रेडिंग का काम, तो उसे हम क्या बोलेंगे स्टॉक इन ट्रेड। तो अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग का पार्ट है तो उसमें रॉ मटेरियल भी होगा, डब्ल्यू I P भी होगा, फिनिश गुड्स भी होगा, लेकिन सीधा आप खरीद के बेचते हो गुड्स को तो स्टॉक इन ट्रेड बोलते हैं। फिर स्टोर एंड स्पेयर्स और लूज टूल्स भी याद रख लेना, ठीक है। तो स्टोर्स मतलब क्या हो गया, देखो जैसे मेडिकल वाले, मेडिकल हम बोल सकते हैं कि मेडिकल का काम होता है, तो उससे रिलेटेड क्या होता है, कभी-कभी छोटे मोटे आइटम्स भी होते हैं तो वो इसमें आ जाते हैं स्टॉक से रिलेटेड पार्ट में। वैसे लूज टूल्स का मतलब क्या हो गया, जैसे मशीनरीज ये होती है तो उस पर आपको पता है कि बोल्ट नट ये छोटे छोटे पार्ट होते हैं, तो वो छोटा छोटा पार्ट कवर करते हैं, ज़्यादा वैल्यूज कवर नहीं करते, तो वो भी इसमें आ जाएंगे। यहाँ पे बोल दिया goods in transit shall be disclose under the relevant sub head of inventories, ठीक। तो मैंने बता दिया कि अगर रास्ते में माल है तो इन्वेंट्रीज के सब हेड में गुड्स इन ट्रांजिट अलग से दिखा दो, बस ये बोल रहे हैं। मोड ऑफ वैल्यूएशन मतलब FIFO, LIFO, weighted average, simple average, आप क्या फॉलो कर रहे हो वो जनरली बता दो। ट्रेड रिसीवेबल का मतलब क्या, आपने जो गुड्स बेचा या सर्विसेज दी है नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में, उसका जो अमाउंट आपको रिसीवेबल है, यानी जो रिसीव होगा, अभी तक रिसीव नहीं हुआ, तो आपको पता है कि तीन महीने की उधार है, छः महीने की उधार है, बारह महीने के अंदर आपको क्या होगा, जनरली अमाउंट रियलाइज हो जाएगा, ये बोल रहे हैं। फिर आपको बोल रहा है अलाउंस, वही provision for bad and doubtful debts है, वो अलग से आपको सेपरेटली दिखाना पड़ेगा।
ठीक, फिर आपको बोल दिया डेट्स ड्यू बाय डायरेक्टर और other officer of the company should be separately stated. ये सेम उसकी तरह ही है जो आपने अभी यहाँ पे देखा, ये आपका नॉन करंट का था। तो अगर आपके लॉन्ग टर्म के ट्रेड रिसीवेबल है तो उससे रिलेटेड जो प्रोविजन बना हुआ है, तो आपको पता है कि जनरली लोन्स एंड एडवांस से रिलेटेड ही आपका पार्ट आएगा। क्या आएगा? लोन्स एंड एडवांस से रिलेटेड ही, ठीक। पर अगर शॉर्ट टर्म से रिलेटेड बोलेंगे तो जनरली डेटर्स आते हैं, क्योंकि देखिए ट्रेड रिसीवेबल लॉन्ग टर्म के तो बहुत कम आपको देखने के मिलेंगे। आपको पता है कि आपने किसी को गुड्स बेचा तो आपने उसको एक महीने, दो महीने, तीन महीने की हद मार के पाँच महीने, छः महीने की उधार होगी, उससे ज़्यादा नहीं होती है। तो उसी तरीके से बोल दिया डेट ड्यू बाय डायरेक्टर, जो कि डायरेक्टर ने एक तरीके से दो महीने तीन महीने का जो भी एडवांस लिया है, लोन लिया है, तो जनरली हमें पता है कि वो पे कर देगा। और अदर ऑफिसर या किसी और अदर ऑफिसर ने जो भी डेट लिया है तो कंपनी को सेपरेटली बताना चाहिए। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में क्या आता है आपका? अब देखिए फोर्थ पार्ट था, मैंने आपको बताया भूल जाओ तो करंट इन्वेस्टमेंट फर्स्ट और फोर्थ, तो उसके बीच में इन्वेंट्री और ट्रेड रिसीवेबल आ जाता है, IT, ठीक है। अब आपको पता है कि अगर आप शॉर्ट में भी याद रखना चाहो तो आप सी उसके यानी शुरू शुरू के जो वर्ड बोल सकते हैं वो पर्टिकुलर याद रख लीजिए, तो ऐसे भी आपको याद हो जाएगा। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करते हो तो उसमें देखो कैश और बैलेंस विद बैंक आ गया। अब कैश इक्विवेलेंट की जब बात करते हैं तो उसके अलावा भी आ जाते हैं, तो cheques and draft in hand आ गया। अब देखिए कैश और बैलेंस विद बैंक बोल दिया तो ये तो बैंक बैलेंस है, ये कैश बैलेंस है, और ये जो आपको दे रखा है cheque in hand draft in hand, ये कैश इक्विवेलेंट की तरह हो गया, ये अदर्स। और आपको सेकंड में क्या बोल दिया, earmarked balance with bank, for example for unpaid dividend shall be separately stated. तो एक अलग से अकाउंट खुल जाता है अनपेड डिविडेंड बैंक अकाउंट। क्या खुल जाता है? अनपेड डिविडेंड बैंक अकाउंट, जिसमें जनरली क्या होगा, जो भी शेयर होल्डर है उनके अनपेड डिविडेंड का अमाउंट पड़ा होगा। जब भी वो शेयर होल्डर आएंगे, जब भी हम बोल सकते हैं कि शेयर होल्डर को पता चला कि हमें डिविडेंड दिया गया है लेकिन हमारे पास पहुंचा नहीं है, तो कंपनी के पास आएंगे, वो अपनी डिटेल बताएंगे, कंपनी क्या करेगी, उनके बैंक अकाउंट में लेके जो भी पार्ट है उनको प्रोवाइड कर देगी। तो कंपनी के जो अनपेड डिविडेंड बैंक अकाउंट है उसमें से अमाउंट खत्म हो जाएगा। Balance with bank to the extent held as margin money और security against the borrowing, guarantee, other commitment shall be disclosed separately. जैसे क्या होता है कि आप कोई गारंटी दे देते हो किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए, किसको, बैंक को, तो बैंक क्या बोलता है कि आपको इतना मिनिमम अमाउंट तो हमारे बैंक में जमा रखना है, ठीक है, या आपने कोई बोरिंग ली हुई है उसके अगेंस्ट मनी को आपने सिक्योरिटी के फॉर्म में जमा कर रखा है कुछ पार्ट को, या कुछ कमिटमेंट है उससे रिलेटेड पार्ट को, तो इसमें आ जाएगा। फिर आपको दे रखा है bank deposits with more than twelve month maturity shall be disclose separately. Bank में कोई डिपॉजिट कर रखे हैं, अगर वो बारह महीने से ज़्यादा की मैच्योरिटी के पार्ट है तो उसको अलग से दिखाना पड़ेगा। अब देखिए कैश इक्विवेलेंट का मतलब जनरली इसने ये बोल रखा है कि वो highly liquid short term investment which must be readily convertible to amount of cash can be subject to an insignificant risk of changes in volume. मैं जनरली बोल सकता हूँ कि देखिए अगर मैंने तीन महीने के लिए कोई सिक्योरिटी खरीदी, तो मुझे पता है कि वो बहुत ज़्यादा मार्केट में फ्लक्चुएट होगी। सिक्योरिटी मतलब मान लो कि किसी शेयर्स में इन्वेस्ट कर दिया तो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होती है शॉर्ट मैच्योरिटी में तीन महीने में, तो उस केस में क्या बोल रहा है कि बहुत ज़्यादा उसमें इनसिग्निफिकेंट रिस्क का पार्ट हो सकता है, उसे हम बोलेंगे कैश इक्विवेलेंट। उसे मैं करंट इन्वेस्टमेंट में नहीं दिखाऊंगा, जनरली मैं किस में दिखा दूंगा, कैश इक्विवेलेंट में दिखा दूंगा। तो बोला these are such highly liquid short term investment which must be readily convertible to amount of cash can be subject to an insignificant risk, मतलब उसमें लॉस के होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। Therefore an investment normally qualifies as a cash equivalent only if it has a short term maturity और से थ्री मंथ और less from the date of acquisition. तो मैंने जैसे तीन महीने का आपको एग्जांपल दिया, उससे कम वाला पार्ट या तीन महीने तक का पार्ट, जनरली जो भी आप सिक्योरिटी खरीद रहे हो जो कि हाईली लिक्विड है और बहुत ज़्यादा रिस्की है। फिर आपको दे दिया short term loans and advances, जो भी आपने एडवांसेज या लोन किसी भी पार्टी को दिए हैं शॉर्ट टर्म के लिए, वो सारे इसमें आ जाएंगे। फिर आपको अदर करंट असेट्स, जनरली उसमें prepaid expenses, advance to supplier का पार्ट आ जाता है, जो भी आपके सप्लायर उसको एडवांस दे रहे हो, interest accrued on investment, advance tax इसने दे दिया। तो जनरली आप जो नॉर्मल पढ़ते हो, जब भी आप रेशो वाला पार्ट पढ़ते हो तो उसमें आप प्रीपेड एक्सपेंसेस, एडवांस टैक्स देखते रहते हो, एडवांस पेमेंट टू सप्लायर ये भी जनरली देखते हो। इंटरेस्ट अक्रूड ऑन इन्वेस्टमेंट का पार्ट तो आपको पता है कि जनरली कैसे, क्योंकि आपने इन्वेस्टमेंट किया है उस पर आपको इनकम मिलेगी। अगर आपकी इंटरेस्ट की, मैं बोल सकता हूँ कि जैसे मैं एक्रूड इनकम बोलता हूँ ना, एक्रूड इनकम क्यों बोलता हूँ, इनकम कमा ली लेकिन रिसीव नहीं हुई, तो डेट आ गई लेकिन अभी तक आपको इंटरेस्ट नहीं मिला, ये भी हो सकता है। या हम बोल सकते हैं कि ड्यू नहीं हुआ लेकिन अक्रू हो गया हो, ठीक, जैसे मैंने आपको बैंक वाले केस में बताया था एग्जाम्पल में, वो मार्च वाला और जून वाला, कि ड्यू कब होगा जून में, लेकिन उससे पहले ही Balance Sheet की डेट आ गई इकतीस मार्च, तो जनवरी फरवरी मार्च का इंटरेस्ट, तो वो आपकी एसेट के केस में भी हो सकता है, ठीक। तो ये सारा पार्ट आपका अप्लाई हो सकता है। अब आपके दो पार्ट दे रखे हैं लास्ट, ये कवर कर लेते हैं, फिर स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल अगली वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। तो देखिए वीडियो तो लेंथी बनेगी बनेगी क्योंकि पार्ट बहुत ज़्यादा होते हैं। अब ये लास्ट का पार्ट बचा हुआ है तो इसको छोड़ेंगे क्यों, अगली वीडियो में क्यों कवर करेंगे, इसी में कवर कर लेते हैं। कंटिजेंट लायबिलिटी एंड कमिटमेंट का पार्ट दे रखा है, तो आपको पता है कि कंटिजेंट लायबिलिटी का मतलब क्या है, जो आपके एक तरीके से हम बोल सकते हैं Balance Sheet में नीचे दिखाया जाता है, फुट नोट बोलते हैं ना जनरली, उसमें दिखाया जाता है। वो कभी भी हम ऐसे बोल सकते हैं कि Balance Sheet के अंदर क्यों नहीं दिखाया जाता, क्योंकि हमें पता है कि उसकी श्योरिटी नहीं है कि फ्यूचर में वो होगा या नहीं होगा। तो वो किस पे डिपेंड कर रहा है, किसी एक अनसर्टेन फ्यूचर इवेंट के डिपेंड होने पर हो रहा है। जैसे मैंने आपको बताया था, क्या बताया था, एक तो बिल वाला बताया था, ठीक, जिसे हम बोलते हैं लाइबिलिटीज़ फॉर बिल डिस्काउंटेड, वो अराइज हो भी सकती है नहीं भी हो सकती। मैंने आपको गारंटी का पार्ट बताया था, आपने किसी की गारंटी दी, क्या पता सामने वाले ने पेमेंट ही नहीं करा, जिसको आपने जिसकी आपने गारंटी दी थी उस पर्टिकुलर पर्सन ने पे ही नहीं करा। किस पार्टी को, जिस भी पर्टिकुलर पर्सन को आपने गारंटी दी थी उस पर्टिकुलर पार्टी को जिसकी आपने गारंटी दी थी उसने पे ही नहीं करा, तो क्या पता अब आपकी लाइबिलिटी बन जाएगी, आपको देना पड़ेगा, तो वो सारा पार्ट इसमें आ जाता है।
देखिए यानी इसका मतलब ये हो गया कि ऐसी लाइबिलिटी हम बोल सकते हैं जिसकी ऑब्लिगेशन अभी नहीं है प्रेजेंट में, याद रख लेना, जिसकी ऑब्लिगेशन अभी नहीं है लेकिन वो किस पे डिपेंड कर रही है, किसी फ्यूचर इवेंट पे डिपेंड कर रही है जो कि अनसर्टेन है, वो होगा या नहीं होगा उसके बेसिस पे ही हमारी लाइबिलिटी आएगी। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि आपने गारंटी दी, तो इसका एग्जाम्पल दे, दे देता हूँ। आप ए हो, आपने मान के चलो कि एक बैंक है, ठीक है, और बी को क्या चाहिए, लोन चाहिए। बी आपका जानकार है और बैंक आपको अच्छे ढंग से जानता है, ठीक है, क्योंकि आप बैंक से बहुत ज़्यादा लोन वोन जो भी बोल सकते हैं, देखिए आप क्या करते हो एक तरीके से लेते रहते हो, तो बैंक आपको जानता है, बहुत अच्छी टर्म्स एंड कंडीशन आपकी उसके साथ बनी हुई है। तो यहाँ पे बी एक तरीके से क्या आपको जानता है, बी बोलता है कि मेरे को लोन चाहिए पर्टिकुलर, तो ए बोल रहा है कि चल मैं दिला देता हूँ, और बैंक ने क्या कर दिया, इसको बी को लोन दे दिया, किसकी गारंटी पे, ए की गारंटी पे, ठीक है। अब बी क्या हुआ, मैच्योरिटी डेट पे लोन का पेमेंट नहीं कर पाया, तो बैंक किसके पास आएगा, ए के पास आएगा। तो अब आपको पता है कि उस पर्टिकुलर मैच्योरिटी तक ए की लाइबिलिटी बन भी सकती है, नहीं भी बन सकती। तो यहाँ पे आ गया liability against the guarantee taken by the company. तो वो किस पे डिपेंड कर रहा है, एक अनसर्टेन फ्यूचर इवेंट पे कि यार बी पे करेगा या नहीं करेगा। अगर नहीं करता तो अकरेंस, इसका मतलब क्या, वो अकर हो गई और आपकी ऑब्लिगेशन बन गई जो नहीं थी। तो ढंग से पढ़ें, Contingent liability are such liability which are not obligation at present but arise by the occurrence or non-occurrence of uncertain future event or say is not sure to occurrence of liability. यानी इसका मतलब आप ये बोल सकते हो कि आप कभी भी लाइबिलिटी के लिए श्योर नहीं हो कि हो सकती भी है और नहीं भी हो सकती, ठीक है। Amount of this, amount of these is not to be added in total of balance sheet, so the amount of these is shown in notes to account below the balance sheet. Contingent liability shall be classified as claim against the company not acknowledged as debt. कहने का मतलब किसी ने क्लेम कर दिया, मान के चलो कोर्ट में केस कर दिया, तो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, किस पे डिपेंड कर रहा है, फ्यूचर में होने वाले इवेंट पे। तो जैसे आपको पता है कि कोर्ट ने आपके अगेंस्ट केस दे दिया तो उस पर जो भी क्लेम है आपको देना पड़ेगा किसी थर्ड पार्टी को। वैसे liability against the guarantee taken by the company, वैसे मैंने बोला कि आपने बिल क्या कर दिया, डिस्काउंट करा दिया बैंक से, ठीक, और बैंक क्या कर रहा है, उस बिल को होल्ड करके रख रहा है और उस पार्टी के पास जा रहा है जिसके अगेंस्ट आपने बिल लिखा था। उस पार्टी ने क्या करा, बैंक को पैसे ही नहीं दिए, तो बैंक किसके पास आएगा, मेरे पास आएगा, जो कि मैंने आपको पिछले वाले शायद एग्जाम्पल में या पिछले वीडियोज़ में मैंने आपको बताया हुआ है, तो वहाँ पे जाके आप देख लेना चाहे, एक क्वेश्चन आया था या मेरे को जहाँ तक ध्यान आ रहा है वो मैंने आपको जर्नल एंट्रीज दी थी यहाँ, तो वो जर्नल एंट्रीज में पार्ट आया था, तो वो भी क्या है, कंटीजेंट लाइबिलिटी का पार्ट है। Other money for which the company is contingently liable, कोई भी अदर मनी होगी जैसे मैंने भी आपको बताया एग्जाम्पल में। कमिटमेंट का मतलब क्या है ये बोल रहा है, देखिए कमिटमेंट मतलब ऐसे मान के चलो कि जैसे हम प्रॉमिस करते हैं ना, तो वैसे यहाँ पे कंपनी का क्या है, कोई कमिटमेंट है जो कि जनरली क्या है कंपनी को करना ही पड़ेगा फ्यूचर में, ठीक है। तो ये बोल रहा है commitment means an agreement to execute certain obligation in future under certain condition and certain time. अब देखिए इसमें अगर आपको याद रखना है तो इसके थ्रू आप समझ जाओगे ढंग से।
ये वाला एग्जाम्पल आपको बताइए क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर क्या होते हैं, जिस पे जब भी कंपनी को कभी अगर प्रॉफिट नहीं होता तो देखो प्रेफरेंस शेयर पे हमने क्या बोल दिया कि डिविडेंड की रेट क्या रहती है फिक्स, और डिविडेंड देना पड़ता है, ये बोल रहा है, ठीक। अगर वो नॉन क्यूमुलेटिव तो बात अलग है कि जो भी एरियर ऑफ डिविडेंड नहीं दिया जाएगा। क्यों नहीं दिया जाएगा? क्योंकि देखिए आपको पता है कि कंपनी को प्रॉफिट हुआ ही नहीं तो कंपनी डिविडेंड दे ही नहीं रही। लेकिन जब क्यूमुलेटिव की बात करते हैं तो उस केस में क्या बोलते हैं, अगर किसी साल प्रॉफिट सफिशिएंट नहीं है या लॉस हुआ तो उस पर जो भी डिविडेंड अराइज हुआ प्रेफरेंस शेयर पे वो कंपनी जमा कर लेती है कि बाद में दे देंगे। कब देंगे? जब हमें प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो कंपनी का क्या रहा, कमिटमेंट रहा, तो उसे हम क्या बोलेंगे, एरियर ऑफ डिविडेंड। तो कभी कभी आपने क्वेश्चन देखे होंगे बहुत सारे जिसमें आपने रिकंस्ट्रक्शन का केस देखा होगा, तो जनरली वो आपको नीचे दिखते हैं, वो कभी भी आपको Balance Sheet में नहीं दिखते हैं जो arrear of dividend on cumulative preference share है, तो वो कमिटमेंट में आ गए। तो जनरली ये भी आपको Balance Sheet में नहीं दिखते हैं। यहाँ पे आपको बोल दिया commitment shall be classified as estimated amount of contract remaining to be executed on capital account and not provided for, ठीक। तो ये बोल रहा है कि कोई पर्टिकुलर कैपिटल अकाउंट है उससे रिलेटेड जो भी एस्टिमेट अमाउंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी बचा हुआ है एग्जीक्यूट होना, और not provided for, अभी तक आपने उसको प्रोवाइड नहीं करा। अगर प्रोवाइड कर लेते तो आप उसकी एंट्री करते। ये बोल रहा है uncalled liability on partly paid up share. अब आपको बताया कि किसी कंपनी के आपने क्या कर दिया, partly paid up share purchase कर लिए, ठीक, as an investment, then uncalled amount on these share is a commitment to the company since the amount can be paid at any time. जब वो कंपनी मांगेगी तब आपके लिए लाइबिलिटी बनेगी, तब आप दिखाओगे, अभी तो आप दिखाओगे नहीं। तब तक आपने किसके फॉर्म में लिख रखा है, कमिटमेंट के फॉर्म में लिख रखा है कि नीचे आपने अलग से एक्सप्लेनेटरी नोट मान के चल लो लिख लिया कि हमें क्या करना है, इतनी लाइबिलिटी हमारी बन सकती है, अगर सामने वाला हमसे क्या करेगा, वो पर्टिकुलर जो शेयर का ड्यू अमाउंट है वो मांगेगा। अदर कमिटमेंट में मैंने आपको बता दिया। अब आपका जो पार्ट बचा वो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का बचा हुआ है, उसके भी देखिए थोड़े से पॉइंट है। फिर ये जो मैंने इसके आंसर प्रोवाइड कर रखे हैं तो मैं आपको दे नहीं रहा करने के लिए क्योंकि आपके पास टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं पार्टनरशिप के भी क्वेश्चन दे रहा हूँ, तो पार्टनरशिप के और भी क्वेश्चन दूंगा आपको करने के लिए। जैसे मैंने 25 क्वेश्चन तो दिए ही हैं, इसके अलावा 25 और मैं दूंगा, तो इसलिए आपको थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक। तो अपन क्या करेंगे, ये वाले साथ में ही कर लेंगे अगली वीडियो के साथ, आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए thank you.